Welcome my dear students. आज हम लोग शुरू करेंगे thermal physics बेसिकली। अब ये एक हाई वेटेज टॉपिक है नीट और जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से। मुझे एक बात आप सम, आ, समझानी है पहले आपको। आप ये समझ लीजिए कि ये टॉपिक ये लेक्चर सीरीज़ आप कब देखेंगे। देखो बेटा, अगर आपको एक रिव्यू चाहिए ना चैप्टर के बारे में, यानी आप कम टाइम में चैप्टर को कवर करना चाहते हैं और चाहते हैं कि मैक्सिमम मार्क्स आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आ जाएँ, तो आपके लिए ये टेस्ट सीरीज़ या आपके लिए लेक्चर सीरीज़ बहुत बेहतरीन है, ठीक है। आप बस इसे देखिए और साथ-साथ में आप प्रैक्टिस करिए चीज़ों को, ताकि आपका होल्ड जो है वो अच्छा खासा बन जाए। अब यहाँ पे हम ज़्यादा डीप डिस्कशंस नहीं करने वाले हैं रिगार्डिंग द चैप्टर। मैं आपको बता दूँ, हम यहाँ पे डिस्कशंस करेंगे या मैं बताऊँ कि मुद्दे की बातें करेंगे, वो मुद्दे की बातें जिन पे सवाल डायरेक्ट बनते हैं, जो आपके काम आएंगी डायरेक्टली क्वेश्चन को टारगेट करने के लिए, ठीक है। आपको सब समझ आ जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं किसी चीज़ को स्किप नहीं करने वाला, बट आपको पेशेंस दिखानी होगी, ठीक है। तो बेटा सबसे पहला टॉपिक जो हम thermal physics में शुरू करेंगे ना, वो होगा बेसिकली टेम्परेचर। हर किसी टॉपिक के बारे में ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया जाएगा, उतना जितना आपको एग्जाम के लिए चाहिए। टेम्परेचर, तो बेसिकली टेम्परेचर हम कहते किस चीज़ को हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि टेम्परेचर का मतलब होता है डिग्री ऑफ हॉटनेस या फिर कोल्डनेस, है ना, डिग्री ऑफ हॉटनेस या फिर कोल्डनेस ऑफ ए बॉडी। मैं आपको समझाता हूँ इसका मीनिंग क्या है। देखो, मान लो अगर आपके पास एक ऑब्जेक्ट है यहाँ पे, and this is object A, और यहाँ पर दूसरा ऑब्जेक्ट है विच इज़ ऑब्जेक्ट बी, और आपने देखा कि ए ऑब्जेक्ट से कुछ एनर्जी निकल रही है और वो बी ऑब्जेक्ट तक जा रही है, है ना। जब हमने इनको कनेक्ट किया तब, ऐसे डायरेक्टली नहीं है ना, तो कनेक्ट करने के बाद एनर्जी ए से बी की तरफ जा रही है, तो आप क्या बोलते हैं कि भाई ए के पास जो है वो हायर टेम्परेचर है, ए के पास जो है वो टेम्परेचर ज़्यादा है, और जो बी है ना, बी के पास कम टेम्परेचर है, it has basically lower temperature, है ना। अगर मैं आपको एक लाइन में बोलूँ टेम्परेचर की डेफिनेशन, वो ये है कि इट इज़ बेसिकली क्वांटिटी जो डिसाइड करता है डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो, है ना। It decides the direction of heat flow, ये डिसाइड करता है हीट फ्लो की डायरेक्शन को, डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो। जैसा मैंने आपको पहले ही बोला, हम डेफिनेशंस में ज़्यादा डीप नहीं जाने वाले, तो ये डायरेक्शंस को, डायरेक्शन को डिसाइड करता है। यानी आप ऐसा समझ सकते हो कि हीट कहाँ से कहाँ फ्लो करेगी, that is decided by temperature. और आप याद रखोगे हीट हमेशा फ्लो करेगी हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ, इट्स अ रूल, है ना, ठीक। हीट हमेशा फ्लो करेगी हाई टेम्परेचर से एकदम लो टेम्परेचर की तरफ, ठीक है। अब अगर आपको टेम्परेचर का थोड़ा सा आइडिया और चाहिए, मैं आपको बताता हूँ कि इस टेम्परेचर का आइडिया ऐसा है कि जैसे मान लो मेरे पास एक सब्सटेंस है और इसके अंदर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, अब अगर ये मॉलिक्यूल्स ज़्यादा एनर्जेटिक है ना, अगर इन मॉलिक्यूल्स के पास बहुत ज़्यादा एनर्जी है तो हम बोलते हैं कि इस ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। इसको समझ लीजिएगा। High energy simply means temperature, इस चीज़ को समझो। यानी अगर हम किसी बॉडी का टेम्परेचर डिटरमिन करते हैं ना, that is directly proportional to जो उसके अंदर एनर्जी है मॉलिक्यूल्स के पास, ठीक। यानी अगर मॉलिक्यूल्स के पास ज़्यादा एनर्जी है तो टेम्परेचर ज़्यादा है। जैसे मान लो कि अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर है 90 डिग्री सेल्सियस, ये ए बॉडी है, इसका टेम्परेचर है 90 डिग्री सेल्सियस, ये दूसरी बॉडी है, इसका जो टेम्परेचर है वो है सपोज 5 डिग्री सेल्सियस। अब आप यहाँ पे समझो टेम्परेचर किसका ज़्यादा है, ए का। तो मैं आपको ये बात बता सकता हूँ कि जो बॉडी ए है ना, इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हैं ज़्यादा एनर्जेटिक। इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो बेसिकली हाई एनर्जेटिक मॉलिक्यूल्स हैं compare to the molecules of B. B के जो मॉलिक्यूल्स हैं, बी का टेम्परेचर तुम देख पा रहे हो कम है, तो इसीलिए इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं ना, they are basically less energetic than A, they are less energetic than A. वो ए से कम एनर्जेटिक हैं, वो ए से ज़्यादा एनर्जेटिक नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो टेम्परेचर का डिफरेंस है, तो टेम्परेचर डिफरेंस है तो यहाँ पे एनर्जी फ्लो करेगी। कहाँ से कहाँ फ्लो करेगी एनर्जी? यहाँ फ्लो करेगी ए से बी। तो जब एनर्जी ए से बी जाएगी ना, तो जो एनर्जी ए से बी तक जाएगी वो कौन सी एनर्जी होगी? हम उसी एनर्जी को कहते हैं बेटा जी हीट फ्लो। आई बात समझ में? हम इसे बोलते हैं हीट फ्लो, ठीक है। अब यहाँ पे समझना बात को, जब किसी ऑब्जेक्ट को हीट दे देते हैं ना हम लोग, मान लो कोई ऑब्जेक्ट है उसे आपने हीट दिया, तो दो चीज़ें हो सकती हैं। पहली चीज़, अक्सर ये देखा गया है कि उसका टेम्परेचर बदलता है, उसका टेम्परेचर चेंज होता है, है ना। यूजुअली किसी चीज़ को हीट दोगे तो उसका टेम्परेचर राइज करता है, बट कई बार ऐसा होता है कि टेम्परेचर बदलता ही नहीं है, टेम्परेचर फिक्स होता है, है ना। आपने हीट दी है सब्सटेंस को बट टेम्परेचर बढ़ नहीं रहा। समझ लो जिस जगह पे टेम्परेचर नहीं बढ़ रहा होगा ना, उस जगह पे स्टेट चेंज हो रहा होगा। स्टेट चेंज होने का मतलब क्या है? फेज़ बदल रहा होगा, है ना बेटा। जैसे मान लो अगर आपके पास सॉलिड है, आपने आइस मान लो, है ना, आपने इसे हीट दिया तो क्या होगा, इसका टेम्परेचर थोड़ी बढ़ेगा। अभी ये ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर है, आप कुछ देर बाद चेक करोगे ये तब भी ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे होगा, लेकिन इसका स्टेट बदल चुका होगा। अब ये सॉलिड से आइस से वाटर बन चुका होगा। तो जहाँ कहीं पर भी टेम्परेचर नहीं बदल रहा है, it simply means कि वहाँ पर क्या हो चुका है, वहाँ पे फेज़ ट्रांजिशन हो चुका है, ठीक है। बस इतना याद रख लो, हीट सप्लाई करोगे टेम्परेचर बदल भी सकता है और नहीं भी बदल सकता है। अगर नहीं बदल रहा है तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पे स्टेट चेंज हुई है, ठीक है। ये ब्रीफ इंट्रोडक्शन था।
अब टेम्परेचर को मेजर कैसे करते हैं? बेटा we have temperature scales for that. हमारे पास टेम्परेचर स्केल्स हैं उसके लिए, टेम्परेचर स्केल्स हैं हमारे पास। ध्यान से सुनना, मेजरली अपने पास तीन स्केल्स होती हैं। One is called as Celsius scale, आप जानते हैं इसे, है ना। दूसरा बोलते हैं हम लोग, अ, कैल्विन स्केल, ठीक है, और एक फ़ारेनहाइट स्केल होती है, फ़ारेनहाइट स्केल, फ़ारेनहाइट स्केल, और एक होती है कैल्विन स्केल। ध्यान से समझिएगा, तीन स्केल्स होती हैं, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट और कैल्विन। अब जो ये सेल्सियस स्केल होती है ना, किसी भी थर्मोडायनेमिक स्केल के ऊपर दो पॉइंट्स अहम होते हैं, समझ लो। पहला होता है जो लोअर पॉइंट होता है ना, जो सबसे कम टेम्परेचर इस, अ, स्केल से मेजर किया जा सकता है, उसको बोलते हैं फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर। इस चीज़ को समझ लो, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर, सबसे कम टेम्परेचर जो स्केल पर मेजर किया जा सकता है वो होता है फ्रीजिंग पॉइंट। और सबसे ज़्यादा टेम्परेचर जो होता है ना, वो मेजर होता है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, है ना, ठीक। यहाँ पे ना सेल्सियस स्केल में सबसे कम पॉइंट होता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, और सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट पॉइंट होता है वो होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, जिसे मेजर किया जा सकता है, ठीक। फ़ारेनहाइट स्केल की बात करें तो फ़ारेनहाइट स्केल पर सबसे कम टेम्परेचर होता है थर्टी टू फ़ारेनहाइट, और सबसे ज़्यादा जो होता है ना two hundred twelve Fahrenheit boiling point. Kelvin scale पर सबसे कम होता है two seventy three point one five kelvin, हम इसे अप्रॉक्सीमेटली टू सेवेंटी थ्री ले लेते हैं। और सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर जो आप मेजर कर सकते हो वो है three seventy three point one, three seventy three point one five kelvin, जिसे हम अप्रॉक्सीमेटली थ्री सेवेंटी थ्री ले लेते हैं। ओके, ठीक। अब यहाँ पे आती है ना एक बात कि हमें सर हमें कन्वर्ट कैसे कर, करेंगे हम लोग। जैसे मान लीजिए सर अगर अपने पास, अ, सेल्सियस स्केल का टेम्परेचर गिवन है तो हम उसे फ़ारेनहाइट टेम्परेचर में बनाना चाहते हैं, ठीक है, या सर हम उसे कैल्विन टेम्परेचर में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ठीक है। देखो बेटा, मैं बेसिक, मैं इसके मैथमेटिक्स में डेरिवेशंस में बिल्कुल नहीं जाना चाहता हूँ, मैं बस आपको एक आइडिया देना चाहता हूँ जिससे आपके क्वेश्चंस बने, डिटेल्स नहीं है ये, बस इतना समझ लो, डिटेल्स आपको नहीं मिलेंगी इस लेक्चर में, बस आपको टारगेटेड ट्रिक्स और क्वेश्चंस कैसे बनाएँगे वो चीज़ मिलेगा, लेकिन कंसेप्ट आपको आ जाएगा, ठीक है। देखो कैसे करना होता है, मैं इसे एक टर्म बताता हूँ कि जैसे मान लो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का कन्वर्शन करना है तो मैं कहता हूँ अपनी लैंग्वेज में कि इन दोनों को कैलिब्रेट कर दो, इन स्केल्स को, सेल्सियस स्केल और फ़ारेनहाइट स्केल को क्या कर दो, कैलिब्रेट। अब आप बोलेंगे सर कैलिब्रेट करने का मतलब क्या है? देखना, कैलिब्रेशन का मतलब ये होता है मैं इन दोनों का माइनस करता हूँ, इन दोनों का सी माइनस ज़ीरो है ना, डिवाइडेड बाई, इसी तरह से मैं इन दोनों का माइनस करता हूँ, हंड्रेड माइनस ज़ीरो।
Is equal to हो गया। अब मैं इसी तरह से इन दोनों का माइनस करता हूँ, ठीक है, वो क्या आएगा एफ माइनस ज़ीरो अपॉन इन दोनों का माइनस करता हूँ मैं, ठीक है, वो क्या है 212 माइनस थर्टी टू। इसी तरह से मैं इन दोनों का माइनस करूँगा, what is that K minus two seventy three upon इन दोनों का माइनस, what is that बेटा three seventy three minus two seventy three, ये क्या बन गया सी अपॉन हंड्रेड, ये क्या बन गया एफ अपॉन वन एटी, और ये क्या बन गया है K minus two seventy three upon hundred, है कि नहीं। अब देखो मान लो आपको इन दोनों को रिलेट करना है तो इन दोनों को लिख लो ऐसे सी, अच्छा सॉरी यहाँ पे थर्टी टू है, ओ I am sorry उल्टा कर लिया, ठीक है। तो C by hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty, है ना, zero zero cancel, two five are two nine are. अब देखो ये बन गया ना ऐसे F is equal to nine by five C plus thirty two, देख लो हो गया कन्वर्ट फ़ारेनहाइट वाला सेल्सियस में। मान लो मुझे फ़ारेनहाइट और केल्विन को करना है कन्वर्ट, तो आपस में ऐसे लिख दो F minus thirty two upon one eighty is equal to K minus two seventy three upon hundred. तो ये ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल, ये बन जाएगा नाइन और ये बन जाएगा फाइव। तो ठीक है ना, कैलिब्रेशन कर लो। कैसे मैंने बोला कैलिब्रेशन में रिपीट कर देता हूँ आपके लिए। कैलिब्रेशन ऐसे करनी है, इन दोनों का माइनस और इन दोनों का माइनस, इसी तरह से इन दोनों का माइनस और इन दोनों का माइनस, इन दोनों का माइनस और इन दोनों का माइनस, ठीक है। आप कैलिब्रेट कर सकते हैं इस तरह से। इनफैक्ट आपको एक बात बोलूँ मैं, ठीक है, यहाँ पर एक दो बातें और बताता हूँ मैं जल्दी जल्दी में। देखें बेटा एक चीज़ और है, जैसे मान लो अगर आपको इन स्केल्स को कैलिब्रेट नहीं करना होगा, मान लो कभी-कभी आपको बोल देता है कि ठीक है आप ना एक काम करो, सेल्सियस स्केल को कैलिब्रेट कर दो आप लेंथ वाली स्केल के साथ, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ इसका मीनिंग क्या है। मीनिंग है, मान लो आपसे सवाल में ऐसे बोला गया कि भाई एक रॉड है, उस रॉड की लेंथ जब होती है ना दस मीटर तो उसका टेम्परेचर होता है दस डिग्री सेल्सियस, और जब उस रॉड की लेंथ बन जाती है ना पचास मीटर तो उसका टेम्परेचर हो जाता है सपोज अस्सी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। आप बताओ जब उस रॉड की लेंथ थी पंद्रह मीटर तो उस टाइम पे उस रॉड का टेम्परेचर क्या होगा। आप सिंपल बोलेंगे सर कैलिब्रेशन, ये आ जाएगा C minus ten upon eighty minus ten is equal to पंद्रह माइनस दस अपॉन पचास माइनस दस, सीधी सी बात है। C minus ten upon seventy is equal to आ जाएगा पाँच अपॉन चालीस, ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल, तो सी आ जाएगा seven five upon four plus ten, तो ये नहीं आ जाएगा thirty five by four plus ten, हो गया ना, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है लेंथ के बारे में ही वो कहे, ठीक है, वो लेंथ के बारे में भी कह सकता है, इससे ज़्यादा भी कह सकता है। जैसे मान लो उसने कभी बोल दिया लेंथ नहीं, उसने बोला कि एक, एक मान लो गैस है, उस गैस का प्रेशर जब होता है ना सपोज पाँच ए टी एम, ठीक है, तो उस टाइम पे उस गैस का जो टेम्परेचर होता है वो होता है दस फ़ारेनहाइट। फिर जब उसी गैस को हम प्रेशर देते हैं ना, हंड्रेड ए टी एम लगाते हैं प्रेशर, तो मान लो कि उस गैस का जो टेम्परेचर है वो बन जाता है एटी फ़ारेनहाइट। आपको बोलना है कि बताइए जब उस गैस का टेम्परेचर था पचास फ़ारेनहाइट, आप बताइए उस टाइम पे उस गैस का प्रेशर कितना होगा। ठीक है, अब जाहिर सी बात है इसको कैसे करोगे, कैलिब्रेशन फिफ्टी माइनस टेन है ना, eighty minus ten is equal to P minus five upon hundred minus five, तो ये आ जाएगा चालीस अपॉन ये आ जाएगा seventy is equal to P minus five upon ninety five, zero zero गया तो पी आ जाएगा ninety five into four upon seven plus five, तो यहाँ से आ जाएगा। इनफैक्ट आप देखो ना, यहाँ टेम्परेचर और लेंथ को कैलिब्रेट किया गया है, यहाँ टेम्परेचर और प्रेशर को कैलिब्रेट किया गया है। मैं तो कह रहा हूँ वो टेम्परेचर और वॉल्यूम को कैलिब्रेशन दे सकता है, मैं तो कह रहा हूँ वो टेम्परेचर और रेजिस्टेंस को कैलिब्रेशन दे सकता है, किसी भी चीज़ को। एनीवेज किसी भी चीज़ को कैलिब्रेट करें, आप लोगों को आना चाहिए कि कैलिब्रेशन में कैसे हम लोग उसको कैलकुलेट करेंगे। ठीक है ना मेरी बात, ओके ठीक, तो आप समझ चुके हैं मैं क्या कह रहा हूँ। ठीक है, अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ग्राफ्स हैं जिनको समझना है, फिर सेल्सियस वाली स्केल ख़त्म हो जाएगी, है ना, स्केल ख़त्म हो जाएगी। जैसे मुझे बताओ, पहली चीज़ हमने अभी अभी फार्मूला पढ़ा है, क्या हमने पढ़ा सी, जो हमने पढ़ा F is equal to nine by five C plus thirty two, यही पढ़ा ना। तो अगर हम इसका ग्राफ प्लॉट करेंगे, किस किस चीज़ का, ध्यान से सुनिएगा, मैं बोल रहा हूँ मतलब सपोज फ़ारेनहाइट वर्सेस सेल्सियस का ग्राफ, ठीक है, तो ये आ जाएगा ना y is equal to M x plus C type, है ना। तो आप देखो यहाँ पे वाई स्केल पे एफ है, एक्स वाली स्केल पे सी है, और ये जो है ना यहाँ पे इंटरसेप्ट वो है थर्टी टू, तो इसका ग्राफ कैसे आएगा, इंटरसेप्ट पॉजिटिव है, मतलब यहाँ पे तो ग्राफ कुछ ऐसे आ जाएगा, है ना, ठीक, यहाँ पे ऐसे ग्राफ आ जाएगा, ये थर्टी टू है, ठीक है। अब इस ग्राफ का स्लोप बताओ मुझे, टेन थीटा, तुम जानते हो ना स्लोप क्या होता है, वाई कोऑर्डिनेट का चेंज अपॉन एक्स कोऑर्डिनेट का चेंज, वो कितना आएगा, इससे यहाँ से एम स्लोप पता कर लो, वो क्या है नाइन बाई फाइव। तो देखो भाई पता चल गया F is equal delta F is equal to nine by five delta C. जैसे कल को बोल देगा कि बताओ अगर फ़ारेनहाइट स्केल पर टेम्परेचर चेंज हो रहा है भाई पचास डिग्री, है ना, ठीक, तो बताइए सेल्सियस स्केल पर कितना चेंज होगा। तो आप बोल सकते हो कि देखो भाई डेल्टा एफ जो है वो तुम दे रहे हो पचास, that is nine by five of delta C, तो ठीक है डेल्टा सी इज ढाई सौ बाई नाइन, इतना चेंज आपको सेल्सियस स्केल पे देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे मान लो उसने बोला कि सेल्सियस स्केल पर टेम्परेचर का चेंज है हंड्रेड, ठीक है, आप मुझे बताइए फ़ारेनहाइट स्केल पे कितना चेंज आएगा। तो आपने कहा कि देखो हमने पढ़ रखा है delta F is nine by five of delta C, इसका मतलब है डेल्टा एफ हमें नहीं पता है, nine by five of delta C is hundred, five one और फाइव टू और ज़ीरो और तो वन एटी डिग्री का चेंज, यानी जब सेल्सियस स्केल पे हंड्रेड डिग्री का चेंज आएगा, फ़ारेनहाइट पे वन एटी का चेंज आएगा, ठीक है। तो ऐसे तो आप मतलब किसी भी चीज़ को कर सकते हैं ना, ठीक है। अच्छा, अगर सेल्सियस वर्सेस फ़ारेनहाइट ग्राफ बनाओगे तो सेल्सियस का कन्वर्शन क्या है, five by nine F minus thirty two. Sir आपको कैसे पता, कैलिब्रेशन से बेटा। तो यहाँ आ जाएगा ये सी, यहाँ आ जाएगा एफ, ठीक है। अब देखो इंटरसेप्ट क्या है यहाँ पे, इंटरसेप्ट ऐसे लिख सकता हूँ मैं five by nine F minus five into thirty two by nine, ठीक है। तो यहाँ पे इंटरसेप्ट है ना five by thirty two, five into thirty two minus nine, मतलब ये नेगेटिव इंटरसेप्ट है, तो ये ऐसे आ जाएगा ग्राफ। ये थीटा है, इस ग्राफ का स्लोप होगा delta C by delta F और वो आ जाएगा बराबर बेटा जी फाइव बाई नाइन, ठीक है, ओके। इस तरह से चाहूँ तो केल्विन स्केल का भी कर सकता हूँ मैं, जैसे आपको पता है सेल्सियस किसके बराबर होता है, ज़रा मुझे बताओ। केल्विन का जो भी टेम्परेचर है उसमें से 273 माइनस, पता है ना आपको। तो ये देखो y is equal to M X plus C type है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अगर आप सेल्सियस और केल्विन का ग्राफ प्लॉट करोगे आपका इंटरसेप्ट आएगा नेगेटिव, तो ये ग्राफ ऐसे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे थीटा, तो टेन थीटा बताओ ज़रा मुझे, टेन थीटा आएगा ना delta C by delta K, है ना, और वो यहाँ पे इंटरसेप्ट है वन, इसका मतलब है C is equal to delta K। इसका मतलब समझो अगर सेल्सियस स्केल पर 40 डिग्री का चेंज आ रहा है तो बेटा जी केल्विन स्केल पर भी 40 डिग्री, 40 केल्विन का ही चेंज आएगा। क्यों? क्योंकि सेल्सियस स्केल पर कितने डिविजन्स होते हैं 100, और केल्विन स्केल पर कितने डिविजन्स होते हैं 100। तो जितना चेंज सेल्सियस स्केल पे देखने को मिलेगा उतना ही चेंज केल्विन स्केल पे भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो अब देखा यहाँ पे समझ लो, जैसे मैंने आपको बोला कि हम कैलिब्रेट कर सकते हैं, यहाँ पे देखो सेल्सियस यानी स्केल टेम्परेचर और लेंथ को चेंज किया है ना, ऐसे थर्मोमीटर को लेंथ थर्मोमीटर बोलते हैं। अगर वॉल्यूम का करता तो वॉल्यूम थर्मोमीटर, जैसे यहाँ पे टेम्परेचर और किसको कनेक्ट कर दिया है, टेम्परेचर और प्रेशर को, तो इसे प्रेशर थर्मोमीटर कहते हैं, ठीक है, ओके। मुझे लगता है आप समझ चुके हो, है ना, जो मैं कह रहा हूँ। अच्छा एक बात बताओ, जैसे एक शॉर्ट सवाल ले लेते हैं जल्दी जल्दी वाला, ठीक। एक स्केल है, इसे बोलते हैं र्यूमिन स्केल, है ना। र्यूमिन स्केल पर जो आइस पॉइंट है, आइस पॉइंट मतलब सबसे कम, वो है ज़ीरो र्यूमिन, ठीक है। और जो स्टीम पॉइंट है, स्टीम पॉइंट मतलब बॉइलिंग पॉइंट है, ठीक है। स्टीम पॉइंट जो दिया गया है वो है एटी आर। आपसे बोला है find value of 20 degree Celsius on this scale, यानी अगर हमने सेल्सियस स्केल से 20 डिग्री मेजर किया है तो आप बताइए र्यूमिन स्केल पर कितना होगा। देखो इसने र्यूमिन स्केल और सेल्सियस स्केल को कैलिब्रेट किया है। सेल्सियस स्केल पर सबसे लोएस्ट ज़ीरो, सबसे हाईएस्ट हंड्रेड। र्यूमन स्केल पर सबसे लोएस्ट ज़ीरो, सबसे हाईएस्ट हंड्रेड दिया गया है ना। सेल्सियस स्केल पे अब आया है ट्वेंटी, बताइए र्यूमन स्केल पर कितना आएगा। हाँ तो कैलिब्रेशन है R minus zero upon eighty minus zero, सही बात है क्या, is equal to twenty minus zero upon hundred minus zero, ठीक। तो ये बन जाएगा R upon eighty is equal to twenty upon hundred, which will be simply one by five. तो R is equal to eighty by five, which simply means sixteen R, sixteen R देखने को मिलेगा। जब ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस यहाँ होगा वहाँ सिक्सटीन आर होगा। समझ आई बात, ठीक है। तो ऐसे छोटे मोटे सवाल तो कर ही लेंगे ना हम लोग, ठीक है। तो ये सिंपल लेक्चर था ऑन what calibration. हम इसको छोटा छोटा ही पढ़ेंगे, ठीक है, ज़्यादा हम एक्सपेंड करने की कोशिश नहीं करेंगे इसको, ठीक, ओके। आपके सवाल ना आराम से बन जाएंगे बिना किसी टेंशन के, आप रहो, आपके क्वेश्चंस इजीली बन जाएंगे, ठीक। <clears throat> अब हम आते हैं किस चीज़ पे, दूसरे टॉपिक पे। इसमें दूसरा टॉपिक है thermal expansion. शुरू करते हैं thermal expansion. अब बेटा एक चीज़ समझो, ये आपने पढ़ा हुआ है, thermal expansion का मतलब क्या है। जब आप किसी चीज़ को हीट करते हैं ना, किसी सॉलिड को, किसी मैटर को, यूजुअली ये प्रॉपर्टी है कि मैटर को जब हीट करते हैं ना विदाउट चेंज ऑफ स्टेट, मतलब आप चेंज नहीं कर रहे उसका स्टेट, हाँ, without change of state, state change नहीं हो रहा है। हम बोल रहे हैं कि जब हम मैटर को हीट करेंगे without any change of state तो वो एक्सपेंड करेगा, उसमें एक्सपेंशन आएगी, ठीक है। इसी का नाम है thermal expansion, यानी जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो thermal expansion हो जाएगी उसमें। समझिए बात। जैसे मान लो अगर मेरे पास एक सॉलिड है, सॉलिड के अंदर एटम्स ऐसे होते हैं, इस तरह से एटम्स होते हैं सॉलिड में, ठीक है, और उन एटम्स के बीच में होता है बॉन्ड, ठीक है। हम कहते हैं फिजिक्स में कि वो बॉन्ड ना एक स्प्रिंग की तरह होता है, that bond is like a spring, वो बॉन्ड एक स्प्रिंग की तरह होता है, ठीक है। इस तरह से ऐसा ट्रीट करा जाता है, ठीक है। जिस तरह से स्प्रिंग ऑसिलेट करता है वो बॉन्ड भी वैसा ही होता है, उसके अंदर भी थोड़ी बहुत इलास्टिसिटी होती है, तो ये बॉन्ड्स हैं उसमें, ठीक। तो जब आप उसे हीट देते हैं ना, आपको पता है क्या होता है, जैसे ये एटम देख लो और ये एटम देख लो, ये रुके हुए थोड़ी होते हैं। आपको पता है सॉलिड में एटम्स रुके हुए नहीं होते, बल्कि वो क्या कर रहे होते हैं, वाइब्रेशन। ये ऐसे ऑसिलेट कर रहा होता है, ये भी ऐसे ऑसिलेट कर रहा होता है, ठीक है, आगे पीछे इस तरह से, इस तरह से। जब आप हीट देते हैं ना तो ऑसिलेशन का एम्पलीट्यूड बढ़ता है, मतलब अब ये ज़्यादा तेज़ी से ऑसिलेट करते हैं, ये भी ज़्यादा तेज़ी से ऑसिलेट करता है, ठीक है। और जब ये ऑसिलेशन बढ़ जाती है, इस चक्कर में इंटर एटॉमिक डिस्टेंस बढ़ती है, यानी एटम्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो बढ़ जाता है, और नतीजा, नतीजा आप जानते हैं एक्सपेंशन, ठीक है, नतीजा एक्सपेंशन होता है, ठीक है। मैं तुम्हें थोड़ा सा अगर एक आइडिया बताऊँ ना, रफ आइडिया जो नीट के या जेईई के परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि जब हम सॉलिड्स का ग्राफ बनाते हैं ना, potential energy versus distance graph, U X graph, potential energy versus distance graph, तो बेटा वो ग्राफ कुछ ऐसे आता है हमारे पास, वो ग्राफ कुछ इस तरह से आता है, पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस डिस्टेंस। चलो मान लो मैंने क्या किया है, मैंने एक सॉलिड लिया है जिसमें कि मैंने दो एटम्स लिए हैं ए और बी, ठीक है, उनके बीच का ये बॉन्ड है। मैं देख रहा हूँ कि ए को मैंने फिक्स कर दिया, समझना, और बी को मैं कह रहा हूँ कि चलो तुम ऑसिलेट करो, और मैंने पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ प्लॉट कर दिया है। ये ए है, ये यहाँ पे रफली बी है। अब ये तो रहा फिक्स, चचा हो गए हैं फिक्स, और इसका क्या हो गया है, ये करता है ऑसिलेट। मान लो ये यहाँ और यहाँ इन दो पोजीशंस के बीच में ऑसिलेट करता है, तो इस टाइम पर ऑसिलेशन की मीन पोजीशन ये है। अब सोचो जब तुम हीट करोगे तो what will happen, oscillation बढ़ जाएगी ना। अब ये इन दो पॉइंट्स के बीच में नहीं, अब ये यहाँ और यहाँ ऑसिलेट कर पाएगा। अब ज़रा तुम बोलो अब मीन पोजीशन क्या होगी, अब मीन पोजीशन यहाँ पे शिफ्ट होगी। अब मीन पोजीशन इन दो के बीच कहीं यहाँ पे एक्सपेरिमेंटली देखा गया है। फिर जब आप और टेम्परेचर बढ़ाएँगे ना तो what will happen, happen कि यहाँ से और यहाँ तक ऑसिलेशन हो जाएगी। अब ठीक है, देखो क्या होता है ऑसिलेशन के चक्कर में क्या हो रहा है, अब इन दोनों की मीन पोजीशन वो यहाँ कहीं आएगी। तो आप क्या देख रहे हैं एक्सपेरिमेंटली कि मीन पोजीशन जो यहाँ थी पहले, अब वो मीन पोजीशन इधर जा रही है। मतलब पहले इन दोनों के बीच में एवरेज डिस्टेंस यही थी एटम्स के बीच में, अब एवरेज डिस्टेंस हो गई है ये वाली, ठीक है। फिर एवरेज डिस्टेंस बढ़ गई है और, तो एवरेज डिस्टेंस जब बढ़ गई है ना तो इसका मतलब है एक्सपेंशन हुआ है। बस इतना याद रखो कि जो ये ग्राफ है ना ये एसिमेट्रिक है, ये सिमेट्रिक नहीं है ना। अब इस एसिमेट्रिक ग्राफ की वजह से एक्सपेंशन हो रही है, ठीक है। अगर ये ग्राफ सिमेट्रिक होता, सर थोड़ा समझाइए, ध्यान से देखिएगा इधर। अब अगर ये ग्राफ सिमेट्रिक होता, ऐसे होता, सोचो ये ए होता, ये बी होता, ठीक है, ये होती मीन पोजीशन, है ना, इन दोनों के बीच में ऑसिलेशन हो रही। अब ये ऑसिलेशन अगर बढ़ भी जाती ना बेटा, ध्यान से सुनो, मीन पोजीशन फिर भी यही रहती, क्योंकि ग्राफ सिमेट्रिक है ना, यहाँ और यहाँ अब ऑसिलेशन हो रही है, मीन पोजीशन फिर भी यही रहती। तो ये जो मीन पोजीशन है ना ये फिक्स हो जाती है ना अगर ग्राफ सिमेट्रिक होता, तो इस केस में क्या बोलते, there is no expansion, लेकिन ग्राफ सिमेट्रिक नहीं है और एक्सपेंशन होती है। समझिए मेरी बात, तो याद रखेंगे नटशेल में जिन जगह पर ग्राफ एसिमेट्रिक होता है उन्हीं जगह पर एक्सपेंशन होती है, और मेजॉरिटी ऑफ the solids 99.99 solids में ऐसा ही होता है, एसिमेट्री होती है, उस वजह से एक्सपेंशंस होती हैं, ठीक है। अब एक्सपेंशन सबसे ज़्यादा किस में होती है, गैस में। You should remember expansion सबसे ज़्यादा गैस में होती है, followed by liquid which is followed by solid. सबसे ज़्यादा एक्सपेंशन हमेशा गैस में देखने को मिलती है, followed by liquid followed by solid, okay. अब यहाँ पे देखो ना, जैसे मुझे एक बात बताओ तुम, एक्सपेंशन कई सारी तरह की हो सकती है। जैसे एक फंडामेंटल एक्सपेंशन है जिसे बोलते हैं लीनियर एक्सपेंशन।
लीनियर एक्सपेंशन का मतलब क्या है? लेंथ बढ़ रही है। जब आप टेम्परेचर देते हो, हीट देते हो, तो लेंथ इंक्रीज होती है, उसे कहते हैं लीनियर एक्सपेंशन। समझ आ रही है मेरी बात? और आप देख रहे हो वहाँ पे आप डिफाइन क्या करते हो, जैसे मान लो ये लेंथ है, इस मटेरियल की लेंथ है एल नॉट सपोज, हाँ ठीक। आपने टेम्परेचर दिया, अब इसकी लेंथ बढ़ गई है, अब ये बन चुकी है इसकी लेंथ। अब यहाँ पे टेम्परेचर लेंथ का चेंज जो आया है वो है डेल्टा एल, ठीक, और इस केस में टेम्परेचर का चेंज है डेल्टा टी, है ना। अब आप ऐसे बोलते हैं कि alpha coefficient of expansion, linear expansion, इसका मतलब होता है कितनी लेंथ बढ़ गई है as compare to the original length, ठीक है, इनटू चेंज ऑफ टेम्परेचर। तो डेल्टा एल को लिख लेते हैं हम लोग alpha L naught delta T. Remember this thing, it's very important, okay. और अगर हम इसे थोड़ा सा एक्सपेंड करें, डेल्टा एल को लिख सकते हैं final length minus initial length, यानी L naught is equal to alpha L naught delta T, जिसे ऐसे लिख सकते हैं L F is equal to L naught into one plus alpha delta T. ये एक्सपेंशन, ये इक्वेशन आपने सुना होगा, ठीक है। एल एफ क्या है? फाइनल लेंथ, एल नॉट क्या है? इनिशियल लेंथ, ठीक है ना, ओके। और अल्फा क्या है? कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन, ठीक। देखो अगर इसका यूनिट देखेंगे, डेल्टा एल का यूनिट मीटर, डेल्टा इस एल का भी यूनिट मीटर, और टेम्परेचर का यूनिट सपोज केल्विन, तो इसका यूनिट क्या आएगा? पर केल्विन, यानी इनवर्स ऑफ टेम्परेचर। तो पर केल्विन, पर डिग्री, पर फ़ारेनहाइट, यही सब होता है एक्सपेंशन का यूनिट। क्लियर हो रही है मेरी बात? ठीक है। अब जैसे देखो मैं कुछ, क्या मैं तेज़ चल रहा हूँ क्या? नहीं, रिवीजन है तो तेज़ चल, चल सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। आपने एक बारी पढ़ा हुआ है चीज़ों को, बस मैं तो बस ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है ना, ओके। कुछ क्वेश्चंस करते हैं बेटा जी, जैसे कि मैं लिख देता हूँ क्वेश्चन है, ओके। तो ये रहा क्वेश्चन, है ना, ठीक। अब देखो कैसे करेंगे इसको, क्वेश्चन को, क्वेश्चन क्या है तो थोड़ा सा समझ लेते हैं ना पहले। ये बोल रहा है कि आप बताइए कितना चेंज करना पड़ेगा टेम्परेचर एक आयरन रिंग का। आयरन रिंग का जो डायमीटर है वो है 15 सेंटीमीटर। अगर हम उसे लगाना चाहते हैं एक वुडन व्हील पर, और वुडन व्हील का टेम्परेचर है 15.02। मैं समझाता हूँ, देखो बेटा ध्यान से सुनो। सोचो तुम्हारे पास, ओहो ये क्या आ गया, एक सेकेंड एक सेकेंड ना, रिंग लानी है हमें, है ना। चलो सोचो तुम्हारे पास एक रिंग है इस तरह से, ठीक है। इस रिंग का जो डायामीटर है ना, सपोज वो डायामीटर आप सोच लो वो है अपनी जगह पे 15 सेंटीमीटर, ठीक है। हम चाहते हैं इस रिंग को हम माउंट करें, ठीक है, किस पर, एक मान लो एक और रिंग है हमारे पास, एक वुडन व्हील है, हम चाहते हैं इस वुडन व्हील पर हम उसे माउंट कर दें, ठीक। इस, इसका डायमीटर है 15.05। तुम बोलोगे सर हो ही नहीं सकता, आप ये रिंग, आयरन रिंग उठाकर उस पर कैसे लगा सकते हो, क्योंकि उसका डायमीटर तो ज़्यादा है, ठीक है। तो मैं कहूँगा ठीक है ना, मैं इसे हीट देने वाला हूँ।
जब मैं इसे हीट दूँगा तो ये क्या करेगी, एक्सपेंड, और जैसे ही एक्सपेंड हो जाएगी उसका डायमीटर हो जाएगा पंद्रह पॉइंट ज़ीरो पाँच, मैं उसे उठाकर लगा दूँगा उसमें। सवाल यही पूछ रहा है, बताओ इसका टेम्परेचर कितना बढ़ाया जाए। पहले मुझे बोलो ना इसका इनिशियल लेंथ कितना है। इनिशियल लेंथ इज इसका टू पाई आर, है ना। पाई टू आर को लिख सकता हूँ मैं डायामीटर, यानी पाई इंटू पंद्रह, ठीक है। और फाइनल लेंथ कितनी होनी चाहिए, pi into diameter, pi into diameter is पंद्रह पॉइंट ज़ीरो पाँच, ठीक है। What should be the change in length? Change in length क्या करना है मुझे, चेंज इन लेंथ होना चाहिए ना यहाँ पे पंद्रह पॉइंट ज़ीरो पाँच माइनस पंद्रह इंटू पाई, दोनों का माइनस ना, वो होगा ना ज़ीरो पॉइंट फाइव पाई। तुम समझ पा रहे हो, ठीक है। अब मुझे एक चीज़ बताओ, मैंने अभी अभी डेल्टा एल के लिए फॉर्मूला पढ़ा है, क्या, alpha delta L naught alpha delta T, है ना। तो that is equal to zero point five pi, ठीक। एल नॉट का वैल्यू क्या है बेटा, पंद्रह। अल्फा का वैल्यू क्या है, alpha is basically what, two into ten to the power minus five. Delta T मुझे निकालना है, that is zero point five into pi, ठीक है। यही आया था ना डेल्टा एल का वैल्यू, हाँ यही आया था, ठीक है। तो यहाँ पे हम डेल्टा एल को सॉल्व कर लेंगे थोड़ा सा। यहाँ पे जब डेल्टा एल को सॉल्व करोगे वो आएगा पाँच हज़ार बाई तीन डिग्री सेल्सियस। इतना टेम्परेचर आप बढ़ा दो, आपका ये जो रिंग है वो इजीली इस पर माउंट हो जाएगा, ठीक है। एक और सवाल लेते हैं, ठीक। ये रहा सवाल, इसको ज़रा ध्यान से सुनो। इस सवाल को क्या कह रहा है, कह रहा है कि हमारे पास दो रॉड्स हैं, एक स्टील से एक कॉपर से बनाई गई, दोनों का कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन हमें गिवन है, टोटल लेंथ है टेन मीटर। आपसे पूछा है कि जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं ना तो दोनों रॉड्स एक्सपेंड करती हैं नॉर्मली ऑब्वियसली, लेकिन ये कह रहा है कि difference in length of the steel and copper, दोनों रॉड्स एक्सपेंड हो रही हैं। जब भी आप इन दोनों का माइनस निकालेंगे, मान लो ये एक्सपेंड हो गया, स्टील बड़ी हो गई, कॉपर भी बड़ी हो गई, ठीक है। तो जब भी आप इनका माइनस करोगे लेंथ्स का, जिस भी टाइम पे, वो लेंथ्स का माइनस हमेशा सेम रहता है, है ना। मान लो आपने टेम्परेचर बढ़ाया, अभी दस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, स्टील और कॉपर के बीच का लेंथ जो है माइनस कर लो आपस में, वो हमेशा सेम ही रहेगा। आपको बताना है एक्चुअल लेंथ। मुझे बताइए what is the final length of steel, that is L one one plus alpha S delta T. मैंने पता है क्या माना है, मैंने माना स्टील का लेंथ है शुरू में एल वन, और जो कॉपर है ना उसका शुरू में लेंथ है एल टू। तो ज़रा कॉपर का लेंथ बताइए शुरू बाद में L C U, that is L two into one plus alpha of copper delta T आएगा ना। Now question क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है माइनस करो, हमेशा सेम ही मिलेगा।
आप माइनस करेंगे हमेशा क्या मिलेगा, सेम ही। आपने इन दोनों को माइनस किया, ज़रा बताओ माइनस करने के बाद क्या बना, L one minus L two plus delta T L one alpha S minus L two alpha C U. Minus तो लिख ही सकते हो ना। अब देखो ये है ना डिफरेंस इन दोनों की लेंथ का। क्वेश्चन कह रहा है ये डिफरेंस हमेशा सेम रहता है। आप बोलेंगे नहीं सर सेम नहीं रह सकता। अब मैं पूछूं क्यों, इसका जो रीज़न आप मुझे बोलेंगे वो बोलेंगे सर इस टर्म को देखो, ये टर्म, इस टर्म में डेल्टा टी है ना सर, डेल्टा टी चेंज होगा ना, टेम्परेचर डिफरेंस तो बदलती रहेगी, और जैसे जैसे डेल्टा टी चेंज होगा ये पूरी टर्म चेंज होगी, और अगर ये पूरी टर्म चेंज होगी तो यहाँ से देखो डिफरेंस अपने आप चेंज हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है, ये डिफरेंस कब कांस्टेंट रह सकता है, सेम। आप बोलो सर ये टर्म ही ज़ीरो होनी चाहिए, ठीक है कर दो zero. Alpha one L one alpha S is equal to L two alpha of copper. यही कहना चाहते हो ना, जब ये दोनों टर्म सेम आएंगे तो डिफरेंस क्या आएगा इनका, ज़ीरो, मतलब ये पूरी टर्म ही ज़ीरो हो जाएगी और डिफरेंस क्या हो जाएगा, सेम। ठीक, ऐसे भी कभी लिखा जाता है कि डिफरेंस रिमेन्स टेम्परेचर इंडिपेंडेंट, है ना। तो मुझे बताइए alpha one by alpha two क्या आया, alpha of L one by L two, alpha of copper alpha of steel. Alpha of copper क्या है, two into ten power minus four, alpha of steel क्या है, four into ten to the power minus four. तो यहाँ वो कैंसिलेशन एल टू आ जाएगा two times L one. Clear ना। मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे सोच के देखो, अगर आप एल वन और एल टू का प्लस करोगे तो दस नहीं आएगा, शुरू में ही दस था ना वो। तो अब देखो एल वन को तो अपनी जगह लिख लो, एल टू को क्या लिखोगे, दो, two times L one is equal to ten, तो एल वन क्या आ गया, three by ten centimetre, sorry उल्टा लिख लिया, टेन बाई थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। और इस हिसाब से एल टू क्या आ जाएगा, ट्वेंटी बाई थ्री सेंटीमीटर। आप याद रखो जब भी आगे से ऐसा सवाल होगा ना, जैसे मान लो एक रॉड ये है, एक रॉड ये है, इसका कोफिशिएंट है अल्फा वन, इसका कोफिशिएंट अल्फा टू, ठीक है। आपसे पूछा गया है इसकी लेंथ है एल वन, इसकी लेंथ है एल टू, ऐसा लिखा गया है कि difference is always same, temperature बढ़ाओ लेकिन लेंथ इसका डिफरेंस सेम है, या ऐसे लिखा गया हो कि डिफरेंस is temperature independent, तो आप डायरेक्ट लिखेंगे alpha one L one, L one alpha one is equal to L two alpha two. पहले तो ये इक्वेशन बना लेंगे एंड दूसरी इक्वेशन लिख लेंगे L one plus L two, जो भी इनिशियल लेंथ दी है सेकंड, ठीक है भाई। तो इन दोनों को फिर सॉल्व करेंगे, समझिए मेरी बात। तो ये जो मैं आपको बोल रहा हूँ ना लास्ट पर, this is the shortcut. अगली बार से हम थोड़ी ऐसे सवाल को सॉल्व करेंगे, इसको तो हम डायरेक्ट निपटा देंगे शॉर्टकट से अगली बार, ठीक है। अभी कुछ और क्वेश्चंस भी लेंगे दो चार, जिससे कहानी थोड़ा और क्लियर होती जाएगी, ठीक है भाई। ये नया सवाल देखिए अब आप। <clears throat> अब ये क्या कह रहा है क्वेश्चन, ये कह रहा है find the change in length of rod on increasing the temperature by five degree Celsius. यानी हमें क्या करना है ना, टेम्परेचर को पाँच डिग्री सेल्सियस बढ़ा देना है, ठीक। और उस वजह से देखना है इस रॉड में कितनी चेंज आएगी लेंथ में। अब इस सवाल को थोड़ा समझना पड़ेगा आपको, यहाँ पे क्या गिवन है। देखो बेटा, यूजुअली अल्फ़ा जो होता है ना, अल्फ़ा वो हमेशा कांस्टेंट होता है ऑलमोस्ट हर बार।
बट हाँ समटाइम्स ये वेरी भी कर सकता है, इस चीज़ को समझना है। कभी कभी क्या होता है ना, सवाल में टेम्परेचर वेरी, ये ना अल्फ़ा वेरी करता है, और वेरी ये किसके साथ कर सकता है, मतलब अगर अल्फ़ा चेंज हो रहा है तो कौन कौन सी चीज़ के साथ चेंज हो सकता है। आपको दो सिचुएशंस होंगी, या तो ये डिस्टेंस के साथ चेंज होगा, यानी रॉड के एंड पॉइंट से डिस्टेंस के साथ, मतलब आपको बोलेगा कि ठीक है देखो ये रॉड का एंड पॉइंट है, इस जगह पर अल्फ़ा का कुछ अलग वैल्यू है, यानी एक्स डिस्टेंस दूर अब आप चलेंगे अल्फ़ा का अलग वैल्यू होगा, जब आप यहाँ पहुँचेंगे तो अल्फ़ा का कुछ और वैल्यू होगा, यहाँ पहुँचेंगे तो अल्फ़ा का कुछ और वैल्यू होगा। इसका मतलब है अल्फ़ा जो है वो चेंज हो रहा है डिस्टेंस के साथ। और कभी-कभी आपको बोल देगा नहीं नहीं अल्फ़ा डिस्टेंस के साथ चेंज नहीं हो रहा है, अल्फ़ा खुद टेम्परेचर के साथ चेंज हो रहा है, ठीक है। तो मैं आपको दोनों सिचुएशंस एक्सप्लेन कर देता हूँ, जब अल्फ़ा डिस्टेंस के साथ चेंज हो तो कैसे करना है और जब अल्फ़ा टेम्परेचर के साथ चेंज हो तो कैसे करना है, ठीक है। यहाँ पे समझ लो, यहाँ पे अल्फ़ा क्या गिवन है क्वेश्चन में, it is given as two x into ten to the power minus four per degree Celsius. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर ये रॉड है ना और आपने इसको ओरिजिन माना हुआ है, तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे डिस्टेंस एक्स के साथ अल्फ़ा का वैल्यू चेंज कर रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको निकालना है इस केस में कि बताइए लेंथ कितनी बढ़ेगी, ठीक है। तो देखो क्या करना होता है जब अल्फ़ा लेंथ के साथ चेंज हो। आप एक काम करो, आप एक रॉड चूज़ कर लो, ठीक है सर। यहाँ पे जाकर ना एक एलिमेंट चूज़ करो आप, छोटा सा एलिमेंट, लेंथ एलिमेंट, इसकी लेंथ आप मान लो डी एक्स, ठीक है। कहाँ से, इस रॉड के एंड से एक्स डिस्टेंस दूर है ना, एक एलिमेंट चूज़ किया है आपने जिसकी लेंथ है डी एक्स, ठीक है। अब जब आपने टेम्परेचर बढ़ाया ना तो इस डी एक्स की लेंथ चेंज होगी, और मान लो इस डी एक्स की लेंथ में चेंज जो आया है वो है डी वाई। इसको समझ लीजिएगा, डी वाई क्या है, D Y is change in length, है ना, D Y is change in length, लेकिन किस एलिमेंट की चेंज, ऑफ डी एक्स, है ना, डी एक्स एलिमेंट की चेंज। यानी डी एक्स आपने एलिमेंट चुना था, जब आपने टेम्परेचर बढ़ाया तो उस एलिमेंट में जो चेंज आया है लेंथ का वो है डी वाई, ठीक है बेटा। अब मुझे एक बात बताओ, आपने फॉर्मूला पढ़ रखी है कि डेल्टा एल जो होता है वो होता है बराबर alpha L naught delta T, है ना। यहाँ क्या है चेंज इन लेंथ, फिलहाल अपने पास डी वाई है ना, तो आपने लिखा डी वाई। अल्फा क्या गिवन है, two x into ten to the power minus four, सही कह रहा हूँ क्या मैं। And what is L naught जो यहाँ पे गिवन है, यहाँ पे एल नॉट देख सकते हो टेन गिवन है, है ना, इनिशियल लेंथ। और डेल्टा टी जो है ना टेम्परेचर का चेंज, वो क्वेश्चन खुद से बोल रहा है टेम्परेचर हमें पाँच डिग्री बढ़ाना है तो फाइव, ठीक। अच्छा यहाँ पे एक चीज़, सॉरी एक चीज़ में गड़बड़ हो गई, यहाँ पे जो एलिमेंट लेंथ हमने ली है वो ली है डी एक्स, पूरा लेंथ थोड़ी लिया है हमने, एल नॉट के बदले शुरू में लेंथ ली है डी एक्स, यानी पहले हमारे एलिमेंट की लेंथ थी डी एक्स, अब बाद में बन चेंज हो गया है वो बाई डी वाई, है ना। तो डी वाई को मैं लिख सकता हूँ ऐसे five two are ten, ten x into ten to the power minus four d x, जो बन जाएगा ten power minus three x d x, है ना। अब अगर आपको टोटल चेंज इन लेंथ निकालना है तो जाहिर सी बात है आप करेंगे इंटीग्रेशन।
इंटीग्रेशन तो आप सबको आती है। अब x का क्या लिमिट देंगे? X का लिमिट यहाँ से शुरू करेंगे, x is equal to zero से इस एंड तक, x is equal ten तक, ठीक है। तो लिमिट आएगी ज़ीरो से टेन, तो ये देगा आपको total change in length, total change in length ten power minus three. इसको लिख देंगे ना हम x square by two, zero से टेन, ठीक है। You know it, अब लिमिट है तो आप जानते हो कैसे करना है, ठीक है। ये आ जाएगा fifty into ten to the power minus three, जो कि आ जाएगा फिफ्टी मिलीमीटर, है ना भाई। तो आज से आप याद रखेंगे कि जब भी किसी जगह पे आपको बोला गया हो कि अल्फ़ा चेंज हो रहा है विद डिस्टेंस, आप क्या करेंगे, एक छोटा सा एलिमेंट डी एक्स काट लेंगे, बोलेंगे कि जब उसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसमें चेंज आएगी लेंथ की डी वाई, फिर आप ये फॉर्मूला लगाकर इंटीग्रेशन कर लेंगे, ठीक है। Is that clear? तो अब मैं आपको एक और चीज़ बताने वाला हूँ जिसे हम लोग आ, कहते हैं आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन। अब ये है क्या ये आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन, इसको थोड़ा समझिएगा। Isotropic expansion, what do you mean by isotropic expansion? Isotropic expansion का मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूँ, आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन का मतलब क्या है, ठीक है। काम करते हैं, इसको इधर शिफ्ट कर देते हैं, हेडिंग को इधर शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन, आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन का मीनिंग क्या है थोड़ा ध्यान से समझिएगा मैं क्या कह रहा हूँ। देखो एक काम करो, एक बॉडी ले लो आप, एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इस तरह से आपने इस पर एक लाइन डाली है जिसकी लेंथ है एल वन, ठीक है। एक और लाइन आपने डाली है, इसकी लेंथ है एल टू। फिर आपने क्या किया, फिर आपने इस बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज़ कर दिया। तो what happens, आप जानते हैं टेम्परेचर इंक्रीज़ करेंगे तो इस बॉडी की ओवरऑल साइज़ बढ़ेगी, है ना। सपोज़ अब ये बढ़ गया है साइज़, अगर इस बॉडी का साइज़ बढ़ गया है तो ये लेंथ भी बढ़ गई है। अब यहाँ पे जो लेंथ है इस तरह से बन चुकी है एल वन, है ना, और ये जो एल टू लेंथ है वो भी बढ़ गया है। सपोज़ फाइनल लेंथ बन गया है एल वन डैश, ये बन गया है एल टू डैश, ठीक है। अब मुझे एक चीज़ बताओ, what is the fractional change in L one? L one कितना बड़ा है, चेंज क्या है? आप बोलेंगे delta L one upon L one, ये फ्रैक्शनल चेंज है, change in length per unit original length. इसे मैं कह सकता हूँ ना L one dash minus L one upon L one, ठीक है। अच्छा मैं पूछूँ what is the fractional change in L two, तो आप लिखेंगे delta L two by L two, मतलब L two dash minus L two divided by L two, ठीक है। अगर आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन हो रहा है, समझिएगा, अगर आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन हो रहा है इसका मतलब ये है कि fractional change in length is same, है ना, fractional change in length is same everywhere, मतलब जितना फ्रैक्शनल चेंज लेंथ में आया है ना पहली लाइन में, उतना ही फ्रैक्शनल चेंज आया होगा दूसरी लाइन में भी, ठीक है। Fractional change in length is same, यानी आपको ये पता है कि आप जब फोटोग्राफिक जूम करते हैं, मान लो तुम्हारे पास कोई इमेज है इस तरह से, फ़ोटो है, ठीक है, आप इसको देख रहे हो, जब आप इसे जूम कर देंगे ना, ऐसे करके जूम करते हैं आप, ठीक है, तो क्या होता है, हर तरफ से लेंथ बढ़ती है, हर तरफ से साइज़ बढ़ जाता है, ठीक है। तो आप बोलते हैं इसे आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन, ठीक है। जैसे मान लो ये क्यूब की एग्जांपल मैं दे रहा हूँ आपको, जैसे सोचो बेटा कि ये क्यूब है यहाँ पे, है ना, अब इस क्यूब का आपने टेम्परेचर बढ़ाया है, अगर आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन हुआ है तो देखो हर साइड बढ़ेगा, ठीक है, ये साइड जो था ये भी बढ़ गया है, ये साइड जो था वो भी बढ़ गया है, वो साइड जो था वो भी बढ़ गया है इक्वली, तो ये क्यूब क्यूब ही रहेगा। बट अगर नॉन आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन हुआ है तो तुम देखो एक साइड ज़्यादा बढ़ेगा, एक साइड कम बढ़ेगा, ठीक है। तो हम पता है क्या बोलते हैं आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन में, बोलते हैं कि coefficient of linear expansion has same value in all directions. किसी भी डायरेक्शन में आप चलोगे ना तो आपको लीनियर एक्सपेंशन का कोफिशिएंट सेम ही मिलेगा, ठीक है। मतलब देखो जैसे इस क्यूब के बारे में सोचो, अगर ये क्यूब मैंने यहाँ बना लिया है, ध्यान से देखना, मैं लेंथ, मैंने वो टेम्परेचर बढ़ाया तो ये लेंथ है, ये ब्रेड्थ है और ये हाइट है। देखो लेंथ भी बढ़ रही है, ब्रेड्थ भी बढ़ रही है, हाइट भी बढ़ रही है। अगर इनका अल्फ़ा अलग अलग होगा, लेंथ के लिए अल्फ़ा अलग होगा, ब्रेड्थ के लिए अलग होगा, हाइट के लिए अलग होगा, तो अनइक्वल एक्सपेंशन आएगी। लेंथ हो सकता है ज़्यादा बढ़ जाए, ब्रेड्थ कम, ठीक है। लेकिन आइसोट्रोपिक में हर साइड से सेम एक्सपेंशन होता है, ठीक है। और ये यूजुअली पता है कहाँ होता है, होमोजेनियस मटेरियल्स में, जो मटेरियल्स होमोजेनियस होते हैं, ठीक है। जैसे इस पर एक छोटा सा सवाल देखो, मान लो एक आपके पास एक स्क्वायर प्लेट है, अब इस स्क्वायर प्लेट में आपने देखो एक सर्कल यहाँ बना लिया, एक होल कैविटी क्रिएट की है यहाँ पे, एक कैविटी यहाँ पे क्रिएट की है, इस कैविटी की रेडियस are to, इस कैविटी की रेडियस आर वन, और इन दोनों के बीच का ये डिस्टेंस है डी, ठीक। सोचो कि जब टेम्परेचर बढ़ेगा सारे के सारे साइड्स पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्या सारी चीज़ें बढ़ेंगी या सारी चीज़ें घटेंगी, या आर वन बढ़ेगा, डी घटेगा, are to घटेगा, या सारी कांस्टेंट रहेंगी। इस पर ध्यान से देखो तुम, पता है क्या होगा, तुम ना इसको अपने फ़ोन में अभी देख रहे हो ना वीडियो, इससे इसी इमेज पे क्लिक करके जूम करो, है ना, वो पिंच पिंच जूम करो इसी क्लिक पे। जब आप जूम करोगे ना इस इमेज पे तो आप देखोगे आर वन भी बढ़ रहा है, are to भी बढ़ रहा है और साथ में डी भी बढ़ रहा है। अगर आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन हो रही है ना तो चेंज हर साइड से आएगी, ठीक है। So when temperature increases isotropic expansion occurs and then all the parameters will increase. इसका आंसर है सारे पैरामीटर्स बढ़ेंगे। I hope, मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा कंसेप्ट समझ आया होगा आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पे तो क्लियर है लेंथ कैसे बढ़ती है, you know it, अभी मैंने आपको समझा दिया। लीनियर एक्सपेंशन में कोई भी सवाल हो आप आराम से बैठ के उसको सॉल्व कर सकते हैं। अब लीनियर एक्सपेंशन में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो, अब एक काम करते हैं हम लोग ना, एक और छोटा सा टॉपिक है which is very important and that is called as areal expansion.
लेंथ के बाद, इसे कहते हैं एरियल एक्सपेंशन, या इसका दूसरा नाम है सुपरफिशियल एक्सपेंशन। मैं समझाता हूँ ये मतलब क्या होता है, थोड़ा गौर से समझिएगा। सुपरफिशियल एक्सपेंशन, ठीक है। देखो मैं समझाता हूँ, तुम एक काम करो, तुम ना एक प्लेट ले लो, ठीक है, इस तरह से एक प्लेट। इस प्लेट की ये वाली लेंथ समझ लो बी है और ये वाली लेंथ समझ लो तुम ए है इस प्लेट की, है ना। अब मैंने क्या किया, मैंने टेम्परेचर बढ़ा दिया, इसमें मैंने टेम्परेचर इंक्रीज़ किया, तो तुम बोलोगे सर बी लेंथ भी बढ़ेगी और सर ए लेंथ भी बढ़ेगी। अगर मैं कह रहा हूँ तुमसे बी लेंथ जो है, बी लेंथ, ये वाली लेंथ, ये जब बढ़ रही है ना, इसके लिए coefficient of expansion is alpha x, ठीक है। और ये जो है ना, ये, ये साइड, ये भी बढ़ रहा है, इसके लिए कोफिशिएंट है अल्फा वाई। मतलब बी साइड कितना बढ़ेगा per unit, per unit temperature rise, वो है अल्फा एक्स, और ए साइड कितना बढ़ेगा, वो है अल्फा वाई, ठीक है। मैं बिना डेरिवेशन के बोल रहा हूँ, समझ लेना बात को, समझ लेना। देखो एरिया क्या होता है, एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, समझिए मेरी बात, ठीक है। अब अगर मैं एरर थ्योरी का थोड़ा यूज़ करूँगा, मैं लिखूंगा delta A by A is equal to delta A by A plus delta B by B, समझ लो, है ना, ठीक। अब देखो यहाँ पे लेंथ बढ़ रही है, दोनों साइड बढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है एरिया भी बढ़ रहा है। अब एरिया कितना चेंज हो रहा है वो लिखा मैंने डेल्टा ए। यहाँ पे कोफिशिएंट डिफाइन किया जाता है बीटा। बीटा का मतलब होता है कोफिशिएंट ऑफ एरियल एक्सपेंशन। पता है इसका मतलब क्या है, change in area per unit original area into rise of temperature. जैसे हमने अल्फा लिखा था, अल्फा कैसे लिखा था, change in length per unit original length delta T, वैसे ही ये भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये बीटा है, ठीक। अगर हम थोड़ा इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे ना, तो हम यहाँ पे डेल्टा ए को लिख सकते हैं beta A naught delta T. यहाँ पर मैं इनिशियल एरिया लिख रहा हूँ ए नॉट. और देखो डेल्टा ए क्या है, change in length. Change in length को कैसे मैं लिख सकता हूँ, वहाँ का कोफिशिएंट क्या है, alpha Y, alpha Y, initial क्या है वो A delta T upon A. और डेल्टा बी को मैं कैसे लिख सकता हूँ, उसका कोफिशिएंट अल्फा एक्स, ठीक है, B delta T upon B. तो कैंसिलेशन पे कर लेंगे तो बीटा आ जाएगा alpha x plus alpha Y. Beta आता है alpha x plus alpha Y. अब समझिएगा इसका मीनिंग क्या है। बीटा आता है alpha x plus alpha Y. What does that mean? अगर आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन है तो आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन में अल्फा एक्स और अल्फा वाई क्या होते हैं, बराबर, दोनों को लिख लेते हैं अल्फा। तो बीटा क्या आएगा, अल्फा प्लस अल्फा, तो बीटा आ जाएगा टू अल्फा। अब तुम समझ पा रहे हो, बीटा आ रहा है टू अल्फा, यानी एरियल एक्सपेंशन का coefficient is double than the linear expansion coefficient. लेकिन वो कब, जब आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन होगा, ठीक है ना, बस इतना याद रखना है। एक और चीज़, अगर यहाँ तुम फाइनल एरिया निकालना चाहते हो ना, final area is initial area into one plus beta delta T, आया समझ। और अगर एक्सपेंशन एरियल है ठीक है, आइसोट्रोपिक है तो बीटा के बदले तुम टू अल्फ़ा भी लगा सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों फार्मूलाज वैलिड हैं, ठीक है ना। आई बात समझ में? इस चीज़ को समझ लो। अब सोचो, जस्ट इमेजिन, अगर यहाँ पे हम आइसोट्रोप, अगर यहाँ पे हम एरियल एक्सपेंशन की बात नहीं कर रहे होते, सपोज मैं बात कर रहा होता वॉल्यूम एक्सपेंशन की, तुम सोचना वॉल्यूम एक्सपेंशन की बात कर रहा होता मैं, सपोज वॉल्यूम बढ़ रहा है जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हो, ये सपोज तुमने लिया है आपके पास से एक क्यूब है ना, ठीक। अब ये जो क्यूब है इसका एक साइड है ए, एक साइड है बी, एक साइड है सी। तो जब आपने टेम्परेचर बढ़ाया इस क्यूब का जो है ना वो पैरामीटर साइड्स चेंज हो गए और उससे क्या हुआ, वॉल्यूम चेंज हुआ, है ना। यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं coefficient of volume expansion gamma. Gamma किसके बराबर होगा, change in volume per unit original volume into delta T, ठीक है। और यहीं से लिख सकते हो अगर फाइनल वॉल्यूम लिखना है, initial volume into one plus gamma delta T. जाहिर सी बात है ना, क्या नया है इसमें, ठीक। अच्छा एक बात बताओ, अगर इस साइड का कोफिशिएंट है अल्फ़ा एक्स, इस साइड का कोफिशिएंट है अल्फ़ा वाई, इस साइड का कोफिशिएंट है लीनियर एक्सपेंशन वाला अल्फ़ा जेड, तो मैं गामा को लिख सकता हूँ ना alpha x alpha y alpha z, है ना, ये चीज़ याद रखना। और इसी तरह से अगर मैं चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ थोड़ा सा, थोड़ा सा मतलब एजम्पशन लगा के कि अगर आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन है तो alpha x alpha y alpha z बराबर होंगे अल्फ़ा के, है ना। तो गामा लिखा जा सकता है थ्री टाइम्स अल्फ़ा, ठीक है। अब यहाँ पे सोच लो तुम, तुमने तीनों चीज़ें लिखी अल्फ़ा बीटा गामा। अगर आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन है तो इनका कोफिशिएंट आएगा one is to two is to three, समझिए मेरी बात, one is to two is to three आ जाएगा इसका कोफिशिएंट, ठीक है भाई, ये समझ गए, कोई ख़ास बात नहीं है, ठीक है। अच्छा, वॉल्यूम के साथ एक और चीज़ एसोसिएटेड होती है जो मतलब थोड़ा सा आपको समझना है, जिसे बोलते हैं डेंसिटी एक्सपेंशन। डेंसिटी एक्सपेंशन बोल सकते हैं या change of density with temperature बोल सकते हैं। एक्सपेंशन बोलना ज़रूरी नहीं है ना, डेंसिटी के बारे में बात है। मुझे बताओ एक चीज़, मास और डेंसिटी का क्या रिलेशन है? Density is mass per unit volume. Suppose mass तो एम है, suppose initial density is rho naught, ठीक है। जब इस क्यूब का वॉल्यूम था ना we not, तब इसकी डेंसिटी थी रोह नॉट. बाद में क्या चेंज होगा? मास तो चेंज नहीं होगा ना, वॉल्यूम चेंज होगा। बताओ ज़रा फाइनल डेंसिटी क्या बनेगी? मास अपॉन फाइनल वॉल्यूम। मैं लिख सकता हूँ ना मास अपॉन फाइनल वॉल्यूम को क्या लिख सकता हूँ? Initial one plus gamma delta T, ठीक है। तो density final is equal to ये एम अपॉन we not, तो रो नॉट है, और बाकी term one plus gamma delta T raise to power of minus. अगर हम बाइनोमियल थ्योरम लगाएंगे, थोड़ा एडिशन भी ना थोड़ा सॉल्व करेंगे, ज़रूरत नहीं है, बस आपको याद रखना है, वो आ जाएगा alpha gamma rho naught one minus gamma delta T.
तो याद रखो जबकि सारे, सारी चीज़ें किस किस तरह से वेरी हो रही हैं, ज़रा सोचो। Final length is initial length into one plus alpha delta T, ठीक है। ये अल्फ़ा क्या है? लीनियर एक्सपेंशन का कोफिशिएंट। फाइनल एरिया क्या है? A naught into one plus beta delta T, ठीक है। ये क्या है? बीटा एरियल एक्सपेंशन। अच्छा, वॉल्यूम एक्सपेंशन में क्या होता है? V F is V naught into one plus gamma delta T. Gamma क्या है? वॉल्यूम एक्सपेंशन का कोफिशिएंट। वहीं डेंसिटी is legend, density अलग है, ये आता है one minus gamma delta T. क्या डेंसिटी का अपना कोफिशिएंट होता है? नहीं नहीं, वो तो सर वॉल्यूम का होता है उसके साथ। क्या बीच में प्लस आता है? नहीं सर, इस बड़ी दुनिया में जहाँ सबके साथ प्लस आता है यहाँ माइनस आता है। Is that clear? ठीक है, अब जैसे मैं एक दो सवाल लेता हूँ ताकि थोड़ा बहुत ना क्लियरिटी आ जाए इन चीज़ों पे थोड़ा सा, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को ज़रा देखिए, देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन। ये कह रहा था coefficient of linear expansion of the crystal in one direction is alpha one, ठीक है, and that in every direction perpendicular to it is alpha two. The coefficient of expansion of the crystal is. देखो ऐसा सवाल बहुत आसान होता है। अब जानते हो कि क्यूबिक एक्सपेंशन में तीन तरह से एक्सपेंशन होती है एक्स वाई जेड में। क्वेश्चन कह रहा है कि एक साइड से एक्सपेंशन का कोफिशिएंट है अल्फ़ा वन और बाकी जो दो डायरेक्शंस है ना इसके परपेंडिकुलर उनमें कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है अल्फ़ा टू अल्फ़ा टू, ठीक है। आपको बोलना है क्यूबिकल एक्सपेंशन किसके बराबर आएगी। देखो गामा यानी क्यूबिकल एक्सपेंशन का कोफिशिएंट वो नहीं आएगा alpha X alpha Y alpha Z, है ना। एक है अल्फ़ा वन, दूसरा है alpha two plus alpha two, तो वो आ जाएगा alpha one plus two times alpha two, ठीक है। देखा, आप ये शॉर्टकट में कर सकते हो, ठीक है, ईजीली। बट यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि ये नॉन आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन की बात हो रही है। क्यों नॉन आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन की बात हो रही है ये? It is because her direction में शाबाश कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन सेम नहीं है। वेरी गुड, ठीक है। कुछ और क्वेश्चंस भी हैं मेरे पास, let us take them. हाँ देखो ये वाला सवाल देखो, मैं थोड़ा क्वेश्चन आंसर ये टाइम बचाने के लिए थोड़ा आंसर भी है हमारे पास। ये बोल रहा है volume of the metal surface increases by 0.2%। Volume जो है ना मेटल सरफेस का वो इंक्रीज हो रहा है बाय 0.4%, 0.24% जब उसका टेम्परेचर 40 डिग्री बढ़ाया जाता है। आपको बोलना है लीनियर एक्सपेंशन का कोफिशिएंट, ठीक है। देखो ये बुकिश आंसर है। अब डायरेक्ट अगर करना हो तो हम ऐसे कर सकते हैं, initial volume into V naught और आ जाएगा ये गामा डेल्टा टी, यही आता है ना। क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ delta V by V naught that is equal to gamma delta T. अब तुम यहाँ पे समझ पा रहे होंगे कि delta V by V naught कितना दिया गया है, 0.24, ठीक है। अब गामा मुझे पता नहीं है और डेल्टा टी मुझे पता है 40 डिग्री, ठीक है। तो गामा का वैल्यू आप यहाँ से कैलकुलेशन में चाहो तो कर सकते हो 0.24, कहीं पे गलत तो लिख लो, अच्छा परसेंटेज है ना, तो I should be writing it hundred, hundred इंटू चालीस। तो यहाँ गामा का वैल्यू आएगा six into ten to the power minus five पर डिग्री सेल्सियस। अब यहाँ पे लिखा नहीं गया है कि ये आइसोट्रोपिक एक्सपेंशन है, बट जब सवाल में नहीं लिखा होता है ना, मान लेना चाहिए कि आइसोट्रोपिक है। तो इसको लिखेंगे three alpha six into ten power minus five, तो अल्फा का वैल्यू है two into ten to the power minus five पर डिग्री सेल्सियस। ठीक है, ये आपको आ जाएगा ना, इजी सवाल है, आराम से देखना है इसको। ठीक है, देखो ये वाला सवाल देखो, ये क्या कह रहा है, a crystal has coefficient of expansion thirteen into ten power minus seven in one direction. Okay, तो मतलब तीन डायरेक्शंस हैं। ठीक है, इस डायरेक्शन में कोफिशिएंट है thirteen into ten to the power minus seven. ठीक, फिर उसके बाद कह रहा है and two thirty one into ten power minus seven in every direction right angle to it. बाकी जो दो डायरेक्शंस है ना परपेंडिकुलर, उनमें जो कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन दिया गया वो दिया गया है two thirty one into ten power minus seven. ये पहले सवाल जैसा ही है, है ना, जो हमने पहले किया है। तो मुझे बताइए क्यूबिकल एक्सपेंशन का कोफिशिएंट, वो तो इन तीनों का प्लस आएगा, अल्फा वन, अल्फा टू और अल्फा थ्री, ये अल्फा टू और अल्फा थ्री बराबर है, तो आएगा four seventy five into ten to the power minus seven. Am I clear? ठीक है, अब देखो इंटरेस्टिंग मुझे ये वाला सवाल लगता है, एक मिनट, इससे पहले एक और सवाल था, चलिए ठीक है, इंटरेस्टिंग मुझे ये वाला सवाल लगता है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, ये कह क्या रहा है थोड़ा ध्यान से समझिएगा, थोड़ा अच्छी लेवल का सवाल है। अपने पास तीन मेटल रॉड्स हैं, ठीक, और तीन मेटल रॉड्स की सेम लेंथ दी गई है हमें क्वेश्चन में, आप देख लो तीन मेटल रॉड्स की सेम लेंथ बताई गई है सवाल में। अच्छा, उसके बाद कहा गया है कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मान लो equilateral area of cross section A है और इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाया गया है ऐसे करके। P S is independent, P S का मतलब है ये वाला साइड, अगर इस वाले साइड पर टेम्परेचर का कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है ना, देयर इज़ नो इफेक्ट, मतलब जब टेम्परेचर बढ़ेगा ये साइड भी बढ़ जाएगा, ये साइड बढ़ेगा, ये साइड बढ़ेगा, बट क्वेश्चन कह रहा है कि मान लो पी एस इज कांस्टेंट, तो आप बताइए इसमें इनमें से कौन सा रिलेशन सही है। अल्फा वन है क्यू आर के लिए कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन, इस वाले रॉड के लिए अल्फा वन है, ठीक है। अल्फा टू है P Q and P R के लिए, इसके लिए कोफिशिएंट है अल्फा टू, इसके लिए भी कोफिशिएंट है अल्फा टू, ठीक है। अब आपको बताना है, ज़रा मुझे एक चीज़ बताओ, छोटी सी बात करता हूँ मैं आपसे, मुझे बताइएगा ज़रा, थोड़ा बेसिक मैथ्स है, ज़रा इस ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, क्या कहता है, पी एस साइड निकालना है, पी एस स्क्वायर नहीं आ जाएगा P Q square minus Q S square, बिल्कुल है ना। पी एस जो है ना, P S, let us suppose उसकी लेंथ मान लेते हैं एल नॉट, तो आ जाएगा एल नॉट स्क्वायर, ठीक है। और जो पी क्यू है उसकी लेंथ मान लेते हैं एल, तो ये आ जाएगा एल स्क्वायर माइनस, अब मुझे बताइए क्यू से लेके एस तक क्या आ जाएगा। देखो अगर पूरी लेंथ ये है ना एल, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो ये आ जाएगा ना एल बाई टू, स्क्वायर कर लेंगे तो L square by four, very good, L square by four. अब ज़रा डिफ्रेंशिएट करो इसको विद टेम्परेचर, तो ये आएगा टू एल not D L naught by D T, सही है। लेकिन किस साइड के लिए है? पी एस साइड के लिए, है ना, ठीक। Is equal इसको कर लो two L D L by D T, मगर ये किस साइड के लिए है? पी क्यू साइड के लिए। इसे कर लो प्लस नहीं बेटा minus, minus two L D by D T of L, मगर ये किस साइड के लिए है? क्यू एस साइड के लिए, लेकिन यहाँ पे डिवीजन में फोर भी है, उसे भूल मत जाना आप, ठीक है। तो यहाँ टू कैंसिलेशन में लेके जाओ आप, तो ये बनेगा L naught D L naught by D T, शाबाश, for the side P S. ये बनेगा L D L by D T for the side of P Q, ये बनेगा minus L by four D L by D T for the side Q S. अब क्वेश्चन को समझना क्या कह रहा है, कह रहा है कि क्यू एस वाले साइड पर टेम्परेचर का कोई फर्क नहीं पड़ता, तो change in length with temperature for the P S that is zero, है कि नहीं। तो अगर ये ज़ीरो लिख लूँगा मैं तो L D L by D T for P Q, सही बात है क्या, माइनस ये आ जाएगा L by four D L by D T for the side Q S, ये आ जाएगा L D L by D T for the side P Q is equal to L by four D L by D T for the side Q S, है ना, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ, तुम थोड़ा गौर से सुनना, अल्फा को हम कैसे डिफाइन करते हैं? D L upon L D T, सही बात है क्या? हाँ, ऐसे तो करते हैं। तो मुझे ज़रा बताओ यहाँ पे इस केस में if I wish L और एल को मैं कैंसिलेशन में ले जा सकता हूँ, ठीक है। तो मुझे बताइए D L by D T क्या आ जाएगा? D L by D T आ जाएगा ना अल्फा इंटू एल, तो यहाँ पे भी इसके बदले लिखूंगा अल्फा वन इंटू एल, है ना, ये आ जाएगा वन बाई फोर, उसके बदले क्या लिखूंगा अल्फा टू इंटू एल, ठीक है। यानी मैं अल्फा पता है क्या लिख रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, अल्फा लिख रहा हूँ मैं पहले पी क्यू के लिए इंटू एल, फिर वो जो दूसरा अल्फा है ना वो लिख रहा हूँ मैं क्यू एस के लिए, तो एल और एल काटेगा, अल्फा फॉर पी क्यू, है ना, ठीक, that is equal to one by four of alpha for Q S. Alpha for P Q क्या दिया गया है? Alpha for P Q, P Q side के लिए alpha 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 alpha, P Q side के लिए अल्फा दिया गया है हमें अल्फा टू और उसके लिए अल्फा वन, तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे alpha two is one by four of alpha one, यानी alpha one is four times alpha two, ठीक है। तो तुम्हें समझ आ गया कौन सा ऑप्शन है, alpha one is four times alpha two, ठीक है, क्लियर। वैसे आसान था ये। अब देखो ये सवाल, coefficient of volume expansion is this, मतलब ये जो चीज़ अपने को दी गई ना ये गामा है, ठीक है। Rise in temperature is thirty, temperature का राइज है थर्टी डिग्री, और बोला है चेंज इन डेंसिटी बताओ, फ्रैक्शनल चेंज इन डेंसिटी। देखो जो इसने किया है ना, लीव it, इसने कैसे आंसर निकाला वो छोड़ो, हमें पता है फाइनल अभी हमने किया था, delta rho is rho naught into one minus gamma delta T, सही बात है। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, नहीं मैंने ऐसे नहीं लिखा था, मैंने लिखा था ये इसको Rho final, हाँ ठीक है। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ rho final upon rho naught is equal to one minus gamma delta T, जिसे मैं लिख सकता हूँ gamma delta T is one minus rho final by rho initial, ठीक है। तो गामा डेल्टा टी को लिख सकते हैं rho naught minus rho final upon rho initial. यही तो है फ्रैक्शनल चेंज इन डेंसिटी, यही निकालना है हमें, यानी ये है delta rho by rho naught. Gamma का value you can substitute, that is given 49 into ten to the power minus five, and temperature का change is 30। Okay, so while solving you will get this 0.0145, ठीक है, that's the answer to this question. Is that clear? हाँ आसान है। एक और सवाल था मेरे पास, कहीं पे कहीं पे तो था, let me check. Okay okay okay, this one, यहाँ जगह नहीं बची है, ठीक है, फिर भी कर लेते हैं। ये बोला आइडियल गैस है और आइडियल गैस के लिए मुझे गामा निकालना है। आइडियल गैस के लिए गामा, तो मुझे बोलो आइडियल गैस में पीवी किसके बराबर होता है? एनआरटी। ज़रा कांस्टेंट प्रेशर की बात हो रही है, प्रेशर को कांस्टेंट रखो, वॉल्यूम को डिफ्रेंसिएशन करो with time, D V by D T is equal to यहाँ से आएगा एन आर, है ना। तो क्या मैं गामा, गामा की डेफिनेशन क्या है? Gamma is, if you remember D V by D T into V, है ना, बिल्कुल सर यही होता है गामा। तो D V by D T को क्या लिख सकते हैं? गामा we, तो P gamma V is equal to N into R. तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ P V is equal to N R by gamma, है ना। अब इक्वेशन थोड़ा सा और लगा लो सही से, तो मैं लिख सकता हूँ P V is equal to N R T, सही बात है बिल्कुल। तो मैं लिख सकता हूँ एन आर को बराबर P V by T into gamma, P V P V cancel, तो गामा आ जाएगा वन बाई टी, ठीक है। तो आइडियल गैस के लिए याद रखना गामा वन बाई टी होता है, हाँ कांस्टेंट प्रेशर पे, सही बात है, gamma is one by T at constant pressure, ठीक है। I hope आपको सॉलिड्स की एक्सपेंशन क्लियरली समझ आई होगी, ठीक है। अब देखो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि, अ, थर्मोडाइन थर्मल में एक टॉपिक एक लेक्चर में कवर हो, हो सकता है लेक्चर थोड़ा लेंथी भी हो सकता है। जैसे मान लो इसमें मेन टॉपिक जो है ना वो है, पहला टॉपिक है इसमें एक्सपेंशन, ठीक है, दूसरा टॉपिक है कैलोरीमेट्री, तीसरा टॉपिक है कंडक्शन, और चौथा टॉपिक है थर्मल, पांचवा टॉपिक है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस। तो फिलहाल तो एक्सपेंशन हम कवर कर रहे हैं, हमने सॉलिड्स का ख़त्म किया, अभी लिक्विड्स का एक्सपेंशन है और उसके बाद एक्सपेंशन का पूरा टॉपिक क्लोज हो जाएगा। Then हम लोग अगला लेक्चर लेंगे कैलोरीमेट्री पे, अगला लेक्चर कंडक्शन पे, फिर थर्मोडाइनमिक्स पे एक और काइनेटिक थ्योरी पे एक, ठीक है। देखो लेक्चर्स लंबे हो सकते हैं बट एक लेक्चर आएगा एक टॉपिक पे, ठीक है। तो आपको क्या करना है ना, आपको फॉलो करना है अच्छे से, और हो सकता है अगर मैं थोड़ा तेज़ चल रहा हूँ तो आप थोड़ा वीडियो को स्लो करके चला सकते हैं ताकि आप थोड़ा अच्छे से चीज़ों को समझ सको, ठीक है। And if you are not getting the things properly, किसी जगह पे डाउट है या कुछ हो सकता है हो, तो आप यहीं पे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए मुझे, ठीक है। I will be answering, I will be happy to answer those queries, ठीक है, राइट, ओके। अभी लिक्विड एक्सपेंशन पे चलते हैं।
चलिए अब चलते हैं <clears throat> expansion of liquids पे, है ना। तो अभी तक सॉलिड्स का एक्सपेंशन हम पढ़ चुके हैं, अब एंड पर बारी आती है लिक्विड्स के एक्सपेंशन की, ठीक। थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसके बारे में। देखो अगर आप सॉलिड्स का एक्सपेंशन समझ चुके हो ना, तो लिक्विड्स का एक्सपेंशन समझना is not really great, something great, बहुत आसान सी चीज़ है, ध्यान से समझिएगा जो भी मैं समझा रहा हूँ आपको, ठीक। सोचो कि आपके पास एक कंटेनर है, सपोज let us से आपके पास एक कंटेनर है इस तरह से, और इस कंटेनर में आपने रखा हुआ है कोई लिक्विड, है ना, ठीक। मान लो यहाँ तक इस कंटेनर के अंदर कोई भी लिक्विड रखा हुआ है, any sort of liquid is inside that conductor, okay. So ये है इस कंटेनर के अंदर लिक्विड, ठीक है ना, यहाँ पे एक लिक्विड है और ये कंटेनर है। अब आप समझो इस बात को अच्छे से, जब आप इसे हीट करेंगे ना तो दोनों ही चीज़ें एक्सपेंड होंगी बेटा। आपने इसे हीट किया है, ठीक है, तो हीट करने के टाइम पे ना दोनों चीज़ें एक्सपेंड होंगी। पता है क्या क्या एक्सपेंड होगा? एक तो सबसे पहले कंटेनर एक्सपेंड होगा, ठीक है, आप तो जानते हो कंटेनर एक्सपेंड होगा, ठीक, और कंटेनर के साथ साथ जो लिक्विड इसके अंदर रखा है वो भी एक्सपेंड हो जाएगा, ठीक है, दोनों चीज़ें एक्सपेंड होंगी। Container will show expansion as well as liquid will show expansion, ठीक है। अब थोड़ा सा ना इस चीज़ को समझते हैं कि कंटेनर की एक्सपेंशन कैसे हो रही है, लिक्विड की एक्सपेंशन कैसे हो रही है, ठीक है। मैं इसमें आपको तीन क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ, ठीक है। अगर आप इन तीन क्वेश्चंस को ध्यान से सोचेंगे ना, ध्यान से देखेंगे, तो आप आराम से समझ पाओगे कि एक्सपेंशन किस तरह से काम कर रहा है, ठीक है। Okay, let us understand this very well, ठीक, आसान है। जैसे सोचो अपने पास एक कंटेनर है, मैं एक कंटेनर बना रहा हूँ, ठीक है ना, ध्यान से सुनना, इस तरह का एक कंटेनर है, ठीक, इस तरह से, ओके। अब इस कंटेनर में देखो, इस कंटेनर में हमने कुछ लिक्विड भरा हुआ है, से for example up to this height एक लिक्विड भरा हुआ है इसमें, इस कंटेनर के अंदर, ठीक है ना। आराम से सुनिएगा, समझिएगा अच्छे से, कोई बड़ी बात नहीं है, बट थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसमें एक लिक्विड भरा हुआ है इस कंटेनर के अंदर up to the market level, ठीक है, जहाँ तक मार्क किया है। मान लो पहली बात ले लेते हैं कि ये कंटेनर वुडन है, वुडन कंटेनर, ठीक, एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन ले रहा हूँ मैं, ठीक है, हाइपोथेटिकल वुडन कंटेनर है। वुडन कंटेनर को हीट करने से कोई एक्सपेंशन नहीं आता, इसको समझो, यानी alpha for the container is zero, her side से कंटेनर एक्सपेंड नहीं हो रहा है, और इसके अंदर जो लिक्विड है उस लिक्विड का कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है गामा एल, यानी लिक्विड एक्सपेंड कर रहा है, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक जो हाइट है ना इस लिक्विड की, that is suppose H naught. So what is बेटा H naught, that is the initial liquid height, ठीक है। और इसमें जो लिक्विड है ना उसका वॉल्यूम है V naught. V naught is nothing but it is the initial volume.
of liquid. मुझे एक चीज़ बताओ, जब आप इसे हीट करेंगे ना तो what will happen. आपने सपोज इस कंटेनर को हीट सप्लाई किया है, तो यहाँ पे जो कंडीशन है उस हिसाब से कंटेनर तो एक्सपेंड करेगा नहीं। एक्सपेंड क्या करेगा, सिर्फ लिक्विड। और अगर लिक्विड एक्सपेंड करेगा तो उसकी हाइट कंटेनर के अंदर चेंज हो जाएगी। मतलब अगर एक्सपेंड कर रहा है तो हाइट बढ़ेगी ना, अब लिक्विड की सरफेस जो है ना वो ऊपर चली जाएगी। ठीक, कितना ऊपर जाएगी अपना वही सवाल है। देखो बहुत आसान सवाल है, ठीक है। लिक्विड जो एक्सपेंशन कर रहा है वो वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन है, तो final volume of the liquid is initial volume into one plus gamma L delta T. ठीक है, अब मुझे बताइए फाइनल वॉल्यूम को मैं कैसे लिख सकता हूँ। बेस एरिया ए मान लो, एरिया भी तो चेंज नहीं हो रहा है ना, तो area into final height, initial area A ही है और we not के, we not है ना इनिशियल वॉल्यूम, तो initial area into initial height one plus gamma L delta T. अब यहाँ पे ए और ए काट लो, तो final height is basically equal to initial height into one plus gamma L delta T. ठीक है, तो इस इक्वेशन से तुम्हें फाइनल हाइट पता चल जाएगी। ठीक है, आपको पता है इस इक्वेशन की खास बात क्या है, मैं आपको बताऊं थोड़ा सा। इस इक्वेशन की खास बात क्या है, हाइट में कौन सा एक्सपेंशन आएगा, लीनियर। हाइट में कौन सा एक्सपेंशन आएगा, लीनियर एक्सपेंशन ना, ठीक। लेकिन हाइट लीनियरली एक्सपेंड कर रहा है, लेकिन इसमें इन्वॉल्व हो रहा है गामा। गामा मतलब वॉल्यूम एक्सपेंशन का कोफिशिएंट, आया समझ? ठीक है, यानी हाइट में हो रही है लीनियर एक्सपेंशन, लेकिन इसमें इक्वेशन में इन्वॉल्व हो रहा है गामा। गामा मतलब लिक्विड एक्सपेंशन, वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन का कोफिशिएंट। ठीक है, चलिए ये तो हो गया पहला एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल समझते हैं, यही कंटेनर ले लेते हैं वापस। ठीक है बेटा, एक मिनट, यही कंटेनर ले लेते हैं वापस हम लोग, सेम टू सेम कंटेनर ले लेते हैं वापस। चलो यही कंटेनर मैंने लिया है वापस, ठीक, हाँ यही कंटेनर लिया है मैंने वापस। ठीक है, एक मिनट, किधर गया, इतना अंदर क्यों चला गया, अरे अरे ये ये तो ख़राब हो गया। ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ बेटा, हम्म, एक सेकंड, हम्म, चलो यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं इसको। जा जा, अरे बाप रे, फिर उधर ही, हम्म, कोई नहीं, नया बना लेते हैं। ठीक है, हो नहीं रहा है, ठीक, कोई बात नहीं, नया बना लेते हैं। ये आपके पास कंटेनर है। अब इस बार थोड़ा एजम्पशन हटा रहा हूँ मैं अपनी, मैं बोल रहा हूँ नहीं नहीं, कंटेनर एक्सपेंड हो रहा है इस टाइम पे। ठीक है, कंटेनर में जो लिक्विड है वो भी एक्सपेंड हो रहा है और कंटेनर जो है वो भी एक्सपेंड हो रहा है। मैंने इसमें थोड़ा लिक्विड भर दिया है, सपोज़ यहाँ तक लिक्विड भर दिया है मैंने इसमें। ठीक है, अब इसमें लिक्विड भरा हुआ है, ठीक, इस तरह से सोचो कि it contains a liquid, ठीक, इस तरह से। अब मैं आपसे क्या कह रहा हूँ कि मान लो इसका एरिया है ए, क्या हो गया, एरिया is a.
और इनिशियल हाइट जो है ना वो है इसकी एच नॉट. हम्म, थोड़ा हैंग कर रहा है, ठीक है। अच्छा, इसका लिक्विड का कोफिशिएंट है गामा एल, एक सेकेंड बेटा, और कंटेनर का जो कोफिशिएंट एक्सपेंशन है that is gamma सी। एक काम करते हैं, मानते हैं कि कंटेनर का सिर्फ एरियल एक्सपेंशन हो रहा है, समझना बात को, धीमे धीमे आगे बढ़ते हैं। कंटेनर का सिर्फ एरियल एक्सपेंशन हो रहा है। एरियल एक्सपेंशन का मतलब है कंटेनर का सिर्फ एरिया बढ़ सकता है बस, बाकी जो हाइट ऑफ द कंटेनर है ना, ये height of the container suppose मान लेते हैं कि ये कांस्टेंट है ना, ऐसा एज्यूम कर लेते हैं, धीमे धीमे आगे बढ़ेंगे। कंटेनर का सिर्फ एरिया बढ़ रहा है, ठीक, जो हाइट है कंटेनर की वो कांस्टेंट है, ठीक। Initial volume is V naught, okay, that is equal to initial area A naught into initial height H naught. अब बताना है कि किस तरह से लिक्विड की हाइट राइज होगी। मुझे एक बात बताओ ज़रा, what is the final volume of the liquid? That is initial volume of the liquid into 1 plus gamma L delta T. ये किसके लिए लिख रहा हूँ मैं? लिक्विड के लिए। समझ पा रहे हो बात को? मैं इसे ऐसे नहीं लिख सकता, हाइट फाइनल एरिया फाइनल, ठीक है, that is height initial area initial 1 plus gamma L delta T, okay, इसे कह देते हैं 1। एंड कंटेनर भी तो एक्सपेंड हो रहा है, लेकिन कंटेनर में कौन सी एक्सपेंशन है? खाली एरियल। तो कंटेनर का इनिशियल वॉल्यूम एरिया क्या है? A naught 1 plus beta delta T. अब एरियल एक्सपेंशन है लेकिन आइसोट्रोपिक है, तो तुम जानते हो बीटा को रिप्लेस कर सकता हूँ मैं 2 अल्फा से, ठीक है। अब इसे कहते हैं सेकंड। नाउ दोनों को ज़रा डिवाइड करो, डिवाइड करने पे क्या मिलेगा आपको? यहाँ पे आ जाएगा हाइट फाइनल, ठीक है ना, that is equal to, मैं इस तरह से कह सकता हूँ height final is initial height. देखो ए नॉट और ए नॉट तो हो जाएगा ना कैंसिल, समझ पा रहे हो बात को? ए नॉट ए नॉट हो जाएगा कैंसिल, ठीक। जो फाइनल वॉल्यूम है ना कंटेनर का, वो आ जाएगा ना A F, final volume of the container is initial volume into this, है ना। एच नॉट आ जाएगा और आ जाएगा बराबर 1 plus gamma L delta T upon 1 plus 2 alpha delta T. बिल्कुल इसे मैं थोड़ा चाहूँ तो थोड़ा लिख सकता हूँ ऐसे, gamma L delta T, denominator को ऊपर ले जा रहा हूँ मैं, ये बनेगा 1 plus 2 alpha delta T to the power minus one, right, जिससे मैं थोड़ा लिख सकता हूँ ऐसे H naught into 1 plus gamma L delta T, binomial expansion का यूज़ करेंगे, बाइनोमियल थ्योरम का, minus two alpha delta T, ठीक है। तो थोड़ा आप इसे सॉल्व करेंगे तो you will get this thing, H naught into 1 plus gamma L minus two alpha delta T. इस केस में आपने क्या माना था? इस केस में आपने माना था खाली एरिया बढ़ रहा है, ठीक है।
कंटेनर की हाइट कांस्टेंट है, ठीक है। तीसरा केस ले लेते हैं, तीसरा केस ले लेते हैं इस तरह से, सोचो कि कंटेनर का वॉल्यूम भी बढ़ रहा है, हाइट भी बढ़ रही है, एरिया भी बढ़ रहा है, मतलब ओवरऑल कंटेनर का वॉल्यूम ही बढ़ रहा है, जो कि रियल चीज़ है। क्योंकि देखो पहला केस पॉसिबल ही नहीं है, जब आप उसे हीट करेंगे तो ऐसा थोड़ी होगा कि वो एक्सपेंड नहीं करेगा, एक्सपेंशन तो होगी ना। दूसरा केस भी थोड़ा रियलिटी से दूर ही लगता है कि सर ऐसे कैसे हो सकता है, सिर्फ एरिया बढ़ रहा है, हाइट की बात ही नहीं हो रही, हाइट बढ़ ही नहीं रही, ठीक है। रियल केस तो ये होगा कि अगर गामा एल है लिक्विड का कोफिशिएंट तो गामा सी होना चाहिए कंटेनर का कोफिशिएंट, है ना। इसमें जो वॉल्यूम होगा initially A naught into H naught, A naught is the base area, H naught is the initial height, ठीक। तो फाइनल वॉल्यूम क्या होगा लिक्विड का, मुझे बताओ। Final volume for the liquid and container, दोनों की बात करते हैं, पहले कंटेनर की बात करते हैं। कंटेनर क्या आएगा, वो आएगा ना initial volume into one plus gamma C delta T. And अगर लिक्विड की बात करें तो लिक्विड के बारे में अब बोलेंगे कि final height for the liquid, final volume for the liquid है, that is equal to initial volume आ जाएगा V naught one plus gamma L delta T. ये लिक्विड के, लिक्विड का फाइनल वॉल्यूम है, ये कंटेनर का फाइनल वॉल्यूम है। नाउ देखते हैं माइनस करके क्या आएगा, कितना वॉल्यूम चेंज हुआ है, वो आएगा ना लिक्विड का फाइनल वॉल्यूम माइनस कंटेनर का फाइनल वॉल्यूम। आप दोनों को माइनस कर लो तो ये आ जाएगा V naught into gamma L minus gamma C delta T. बात को समझिएगा, change in volume is equal to initial volume, और ये gamma L minus gamma C को मैं लिखता हूँ गामा एपेरेंट डेल्टा टी। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ बेटा गामा एपेरेंट जो है that is equal to gamma L minus gamma C. अब ज़रा ध्यान से सुनना, अगर गामा एल ज़्यादा है गामा सी से, मतलब लिक्विड का एक्सपेंशन तेज़ी से हो रहा है देन कंटेनर, लिक्विड का एक्सपेंशन ज़्यादा तेज़ी से हो रहा है देन कंटेनर, मतलब पानी की हाइट तेज़ी से बढ़ेगी और कंटेनर की उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ेगी, तो क्या होगा, वाटर की लेवल या लिक्विड की लेवल आपको इंक्रीज होती हुई दिखेगी बाहर से, है ना, ठीक। और दूसरी बात, अगर गामा एल लेस देन है गामा सी, कंटेनर की एक्सपेंशन ज़्यादा तेज़ी से हो रही है, तो आप क्या बोलोगे, लेवल डिक्रीज़ कर रही है पानी की, है ना, लिक्विड की। तीसरा, और अगर दोनों बराबर हैं तो आप बोलेंगे सर कोई नहीं, लेवल कांस्टेंट है। मुझे लगता है ये तीन क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे, ठीक है। कुछ और भी क्वेश्चंस लेते हैं ताकि थोड़ा clear. Okay, this is the question, now read it. ज़रा इस क्वेश्चन को रीड करिए, क्या कह रहा है, the real coefficient of the volume expansion of the glycerine is this thing. तो ये जो चीज़ हमें दी गई है ना, ये क्या कहा गया है कि ग्लाइसरीन का एक्सपेंशन कोफिशिएंट ये है, मतलब ये गामा एल है।
And linear coefficient of expansion of glass, glass का अल्फा दिया गया है, यानी alpha of the container given है। Then the apparent volume coefficient of the expansion of glycerine, हमें बोलना है ग्लाइसरीन का वॉल्यूम एक्सपेंशन कोफिशिएंट क्या आएगा। अब समझ पा रहे हो? देखो मैं बताता हूँ आपको। यहाँ बताओ गामा एपरेंट क्या गिवन है। गामा एपरेंट होता है बराबर gamma of the liquid minus gamma of the container. Apparent coefficient given है ना हमें, ये देखो zero point zero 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 five nine seven है ना, ठीक, इज इक्वल टू, मुझे बताओ लिक्विड का कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन वो तो निकालना है, माइनस कंटेनर का कितना है, वो अल्फा है, लेकिन हमें गामा का कंटेनर, गामा लिखना है कंटेनर का, इसका मतलब है हम लिखेंगे ना three times alpha C, zero point zero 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 five nine seven gamma L minus three times zero point zero zero तीन और पाँच है ना, तीन चार पाँच नाइन, ठीक है। तो यहाँ से गामा एल आपको निकालना है बेटा, गामा एल का जो वैल्यू है, हम्म, ये देखो एक क्वेश्चन है हमारे पास इस तरह से, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है ज़रा देख लो अच्छे से, आराम से सुन लो। ये जो है ना, ये बोल रहा है real coefficient of volume expansion of the glycerine, glycerine का ये है वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन कोफिशिएंट, मतलब ये है लिक्विड का कोफिशिएंट। एक्सपेंशन ऑफ गिलास, लेकिन ये बोल रहा है लीनियर कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन, मतलब ये है alpha of the container, glass है ना, गिलास कंटेनर है, ठीक। अच्छा, आपको बोलना है apparent volume coefficient, apparent volume coefficient मतलब गामा एपरेंट। एक बात बताओ, गामा एपरेंट क्या होता है? Gamma of the liquid minus gamma of the container, gamma of the liquid minus gamma of the container. यहाँ दिया गया है अल्फा ऑफ कंटेनर, आप बोलेंगे सर वो आएगा ना three times alpha of container gamma, तो लिक्विड का आ जाएगा zero point zero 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 five nine seven minus three times zero point zero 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 तीन चार पाँच इंटू नाइन, ठीक है। आप ये कैलकुलेट करो, आ जाएगा zero point zero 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 five seven पर डिग्री सेल्सियस, राइट। हम्म। ये देखो नेक्स्ट सवाल क्या है, ज़रा सवाल को एक मिनट पढ़िए। ये कह रहा है कि there is a glass flask of volume one litre, ठीक है, एक गिलास फ्लास्क है जिसका जो वॉल्यूम है वो वन लीटर है, मतलब इनिशियल वॉल्यूम वन लीटर है, and is filled with mercury, और उसे मर्क्यूरी से फिलअप करा गया है, ठीक है, मर्क्यूरी से फिलअप करा गया है उसको, ठीक, at zero degree, okay, zero degree का temperature initially. Both the flask and the mercury are now heated to hundred degree. पहले ज़ीरो डिग्री था टेम्परेचर, अब हीट करके बनाया गया है hundred degree Celsius. If the coefficient of volume expansion of mercury, mercury का वॉल्यूम एक्सपेंशन कोफिशिएंट, मतलब ये नहीं है gamma L, volume expansion coefficient of the linear expansion comma volume expansion coefficient of the linear expansion of the glass Is this, ये गिलास का कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझना है कि ये जो दिया गया है ना, ये दिया गया है कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन, मतलब ये है अल्फा ऑफ द कंटेनर, ठीक है। हमें बताना है मरकरी का कितना वॉल्यूम गिलास से बाहर निकलेगा। तुम समझ पा रहे हो, कंटेनर है, कंटेनर के अंदर मरकरी है, ठीक। मरकरी का कोफिशिएंट दिया गया है हमें 1.82 10 पावर माइनस फोर। टेम्परेचर का जो चेंज है ना, पहले था ज़ीरो, बाद में है हंड्रेड, तो हंड्रेड डिग्री का टेम्परेचर चेंज हुआ है, इसको हीट करा गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बोला गया है कंटेनर का alpha, that is ten into ten to the power minus six. Container का गामा क्या आ जाएगा, थ्री टाइम्स this, है ना, तो three into ten power minus five, ठीक है। तो बताइए कितना हीट करने के बाद मरकरी एक्सपेंड होगा, तो कितना मरकरी का वॉल्यूम है जो बाहर आएगा, बाहर कितना वॉल्यूम आएगा, जितना वॉल्यूम चेंज है, वॉल्यूम चेंज कितना होगा, V naught gamma apparent delta T, यही तो पढ़ा था। We not is initial, वो तो वन है, गामा एपरेंट का मतलब होता है लिक्विड का माइनस कंटेनर का, डेल्टा टी। लिक्विड का है 1.82 10 power minus four minus container का है three into ten to the power minus five into change in temperature that is hundred. तो यहाँ पे तुम लगा लो, आंसर आ जाएगा आपका one point five fifteen point two M L, इतना वॉल्यूम है पानी का जो बाहर गिर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आपका कंप्लीट होता है लिक्विड का कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन, यानी अगर लिक्विड एक्सपेंड करता है कंटेनर के अंदर तो कैसे एक्सपेंड करता है लिक्विड, ठीक है ना। अब आप समझ गए होंगे कि एक्सपेंशंस कैसे करनी है आपको सॉल्व, ठीक है। सॉलिड एक्सपेंशन, लिक्विड की एक्सपेंशन मैंने बता दी आपको, ठीक है, सारी चीज़ें। अब यहाँ पे ना एक आध चीज़ें और समझो, दैट हमें जो लास्ट टॉपिक पढ़ना है थर्मल एक्सपेंशन में वो है कि एप्लीकेशंस क्या है थर्मल एक्सपेंशन की, है ना, एप्लीकेशंस ऑफ थर्मल एक्सपेंशन, यानी थर्मल एक्सपेंशन हम यूज़ कहाँ करते हैं, ठीक है ना, उसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ and then will finish this lecture. Okay okay, last topic है एप्लीकेशंस, ठीक है ना। चलो बेटा पढ़ते हैं जल्दी जल्दी से, एक्सपेंशंस को कंप्लीट करते हैं। पहला है आपके पास example which is called as bimetallic strip. Bimetallic strip, ठीक है। मैं इसके बारे में डिटेल तो नहीं डिस्कशन करने वाला, बट जितना आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है बस वही, जैसा मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये हम नहीं ले रहे हैं डिटेल्ड में चीज़ों को, बस एक ऊपर से एक व्यू लिया जा रहा है चीज़ों का, ठीक है, ताकि क्विक रिकैप आप समझ सकते हो। जैसे मान लो आपके पास इस तरह से एक स्ट्रिप है, मेटल से बनाई गई एक छोटी सी स्ट्रिप है ये, ठीक है। And then we have another strip ठीक है ना, मेटल से ही बनाई गई है दूसरी स्ट्रिप। वो स्ट्रिप कुछ इस तरह से है, ये दो स्ट्रिप्स हैं हमारे पास, ठीक है ना। ये जो ऊपर वाली स्ट्रिप है ना, consider that this strip is made up of steel, ये स्ट्रिप स्टील से बनाई गई है और इसका कोफिशिएंट है सपोज अल्फा टू, और ये नीचे वाली स्ट्रिप जो है ना वो ब्रास से बनाई गई है, इसका कोफिशिएंट है अल्फा वन, ठीक है ना। अब मैंने इसे हीट दिया है दोनों को, मैंने दोनों को हीट दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे समझो कि स्टील का सपोज कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन ज़्यादा है किससे, ब्रास से। तो कुछ देर बाद पता है आप क्या देखोगे, आप देखोगे कि स्ट्रिप्स की हालत कुछ ऐसे हो चुकी है, इस तरह से। ये कौन सी स्ट्रिप है, ब्रास वाली है ना, और ये बाहर वाली स्ट्रिप जो बना रहा हूँ मैं ये स्टील वाली स्ट्रिप बेंड हो चुकी है इस तरह से ये, ठीक है। ये इनका कॉमन सेंटर है और बेंडिंग होने के बाद जिस कर्व में ये है उस कर्व का रेडियस are है, ये एंगल बीच में थीटा है। और सोचो कि ये जो डिस्टेंस है ना ये, ये डी है, ठीक है। पता है सवाल क्या आता है, अगर इसकी लेंथ एल वन है, इसकी लेंथ एल टू है, यहाँ तो जाहिर सी बात है L two is greater than L one. आपसे अक्सर पूछा जाता है कि भाई आप बताओ ये रेडियस कितनी होगी, ठीक है। देखो मैं शॉर्टकट बता रहा हूँ, radius will always be equal to alpha one upon alpha two minus alpha one into D, है ना, ठीक। अगर आप थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं तो आप पढ़ सकते हो कि बाईमेटेलिक स्ट्रिप्स को पहले फायर अलार्म्स की तरह यूज़ किया जाता था, ठीक है। मैं ज़्यादा कवर अप नहीं करने वाला, आप जिस भी बुक को फॉलो कर रहे हो, जिस भी चीज़ को या मॉड्यूल वगैरह को, ठीक है, तो उससे आपको मिल जाएगा इसका यूज़ क्या है, ठीक है। लेकिन अपने हमारे पास तो सिर्फ इसका एक छोटा सा एप्लीकेशन है बस, और कुछ भी नहीं। दूसरा एप्लीकेशन है हमारे पास which is basically the simple pendulum. मैं आपको समझाता हूँ सिंपल पेंडुलम क्या है। वैसे आपने पढ़ा होगा सिंपल पेंडुलम के बारे में, ठीक, सिंपल पेंडुलम तो आप जानते होंगे। जैसे सोच लो अपने पास इस तरह का एक सेटअप होता है, एक बॉब होता है जिसको अटैच किया जाता है एक स्ट्रिंग के थ्रू इस तरह से। तो जब आप इसे फोर्स देंगे ना तो ये पेंडुलम ऐसे ऐसे ऑसिलेट करता है इस तरह से। जब ये ऑसिलेट करता है तो हम बोल देते हैं कि ठीक है, इसका टाइम पीरियड जो होता है ना टी, वो होता है two pi root of L by G, यानी time period is directly proportional to root L. ज़रा सोचो, दिमाग लगाओ, जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो what will happen? हाँ भाई सोचो, जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा? टेम्परेचर बढ़ गया है, सपोज टेम्परेचर इंक्रीज हो गया है, टेम्परेचर के इंक्रीज होने से, टेम्परेचर के इंक्रीज होने से लेंथ इंक्रीज हो जाएगी, एक्सपेंशन होगी। टेम्परेचर के इंक्रीज हो जाने से लेंथ इंक्रीज होगी, एक्सपेंशन होगी। और अगर लेंथ चेंज हुआ तो टाइम पीरियड भी चेंज होगा।
सोचो अगर लेंथ बढ़ रहा है तो टाइम पीरियड बढ़ेगा, मतलब एक चक्कर कंप्लीट करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, इसका मतलब है पेंडुलम स्लो हो जाएगा, पेंडुलम will lose time, हम ऐसे बोलते हैं पेंडुलम टाइम लॉस करेगा। और अगर, अगर आप समझ लो लेंथ घट रही है, कंट्रैक्शन हो रहा है सपोज, तो टाइम पीरियड भी घटेगा, इसका मतलब है पेंडुलम फास्ट जाएगा। ठीक है, लॉस टाइम और गेन टाइम की बात नहीं करेंगे, स्लो जाएगा, यहाँ फास्ट जाएगा। समझिए मेरी बात। मुझे एक बात बताओ, अगर delta theta is change in temperature, delta theta is change in temperature, ज़रा एरर थ्योरी लगाओ, T is directly proportional to root L होता है ना, एरर थ्योरी लगाओ, delta T by T half of delta L by L. Now delta L by L का वैल्यू तो जानते ही होंगे तुम, अल्फा डेल्टा टी, ये बन जाएगा one by two, oh sorry one by two, तो ये आ गया ना one by two alpha delta T, मतलब this is the change in time period, relative change in time period, ये है टाइम पीरियड का चेंज। ठीक है, यहाँ से तुम डेल्टा टी पता है क्या है, delta T is the change in time period, T is the original time period, alpha is the coefficient and delta theta is the change in temperature. समझ आ रही है बात? एक क्वेश्चन ले लेते हैं इस पे, ठीक है। सवाल देख लो ज़रा क्या है, ये कह रहा है अगर अल्फा है ना ten to the power minus six alpha है, find the loss in time period on increasing the temperature by ten degree Celsius in one day. सोचो कि एक दिन में टेम्परेचर दस डिग्री सेल्सियस बढ़ गया, एक सिंपल पेंडुलम है जो ऑसिलेट कर रहा है और एक दिन में टेम्परेचर दस डिग्री सेल्सियस बढ़ गया, तो बताओ वो पेंडुलम कितना टाइम पीरियड लॉस करेगा, है ना। ठीक, एक सेकेंड, हाँ देखो जैसे हमारे पास फॉर्मूला क्या है, delta T by T that is equal to one by two alpha delta theta, है ना। तो वन बाई टू लिख लिया, alpha is ten to the power minus six, delta theta is ten, है ना, चेंज इन टेम्परेचर। तो डेल्टा टी बाई टी लिख सकते हो zero point five into ten power minus five, ठीक है, जिसे लिख सकते हो five into ten power minus six seconds. पता है पर सेकंड, एक सेकंड में इतना टाइम लॉस हो रहा है, तो एक डे में कितना होगा सर? एक सेकंड में कितना हो रहा है, five into ten power minus six. हम देख लेते हैं एक दिन में कितने सेकंड्स होते हैं। एक दिन में होते हैं चौबीस घंटे और साठ मिनट एक घंटे में साठ सेकंड, ठीक है। तो तुम्हारा आंसर यहाँ से आ जाएगा कितने सेकंड का टाइम पीरियड इसने लॉस करा है, ठीक है। ये क्वेश्चन देखो ज़रा, ज़रा इसे पढ़ लो अच्छे से एंड थोड़ा सोचो इस पर। एक बाईमेटेलिक स्ट्रिप है जिसमें दो एलिमेंट्स हैं एक्स और वाई, ये एक्स और वाई, ठीक है। It is mounted on rigidly on a base, एक बेस के ऊपर लगाए गए हैं। एक्स का जो कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है ना वो ज़्यादा है, ठीक है, compare to that of B, मतलब एक्स का कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन ज़्यादा है बी से, मतलब एक्स जल्दी एक्सपेंड भी करेगा वाई से और एक्स जल्दी कंट्रैक्ट भी करेगा वाई से, दोनों मतलब है। तो जब आप बाईमेटेलिक स्ट्रिप को रखेंगे कोल्ड बाथ में, ठंडा जब ये ठंडी में जब इसको रखोगे तो क्या होगा, ये बेंड करेगा टुवर्ड्स राइट मतलब इधर, ये बेंड करेगा टुवर्ड्स लेफ्ट मतलब इधर, ठीक है। ये बोल रहा है it will bend but not shrink. अच्छा ये बेंड करेगा इधर या इधर मगर श्रिंक नहीं होगा, ठीक, it will neither bend nor shrink, ना ये बेंड करेगा ना ये श्रिंक करेगा। देखो एक्स का ज़्यादा है ना कोफिशिएंट, तो ये बेंड भी जल्दी करेगा, मतलब श्रिंक भी जल्दी होगा और एक्सपेंड भी जल्दी। तो अगर ये श्रिंक हो गया तो सोचो इसका साइज तो कम हो गया ना, उसका क्या हो गया ज़्यादा। तो पता है क्या होगा, जैसे बायोमेटलिक स्ट्रिप की तरह, अभी याद रखो, देखो दो दिए थे ना मैंने बराबर लेंथ वाले, इसका था अल्फा टू, इसका अल्फा वन, अल्फा टू ज़्यादा था ना तो ये ऐसे बेंड कर गया था, याद होगा तुम्हें, ठीक है। इसी तरह से ये भी बेंड करेगा मगर किधर, इस तरफ, तो मतलब इस तरह से कुछ बन जाएगी स्टेट इसकी, है ना, ठीक। तो ये बेंड करेगा इस तरफ, ठीक है ना, ओके। ज़रा ये सवाल आपका होमवर्क है, थोड़ा सा सोचना इसको, ठीक है। अगर अल्फ़ा एल्युमिनियम का ज़्यादा है स्टील से, ये वैसा वाला सवाल ही है, एक एल्युमिनियम है एक स्टील है, एल्युमिनियम का ज़्यादा है तो क्या होगा, तो तुम्हें पता है तो ऐसे रहेगा ना इस तरह से, ये एल्युमिनियम ऐसे स्टील ऐसे, रिमेन स्ट्रेट नहीं, गेट्स ट्विस्टेड नहीं, bend with aluminium on the concave side नहीं, एल्युमिनियम रहेगा कन्वेक्स साइड पे, स्टील रहेगा कनकेव पे, बिल्कुल ये तो सही है, है ना, आया समझ, ठीक। तो मुझे लगता है यहाँ तक क्लियर है एक्सपेंशन, ठीक। एक छोटी सी चीज़ और है, मीटर स्केल शायद, है ना, ठीक, let me सी, ये बात कर ही लेते हैं, ठीक है, एक मीटर स्केल के बारे में। लास्ट पर है फॉल्टी मीटर स्केल, तीसरी application, faulty metre scale, metre scale कर लेते हैं इसके बारे में बात, ज़्यादा मसला नहीं है। सपोज मान लो तुम्हारे पास एक स्केल है, है ना, और स्केल से हमने इन दो पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस को मेजर किया, ए और बी। स्केल को लगाया हमने और ए एंड बी इसकी लेंथ को मेजर कर दिया हमने, किसकी लेंथ को, ए और बी के बीच की लेंथ को, ठीक है। जब टेम्परेचर बढ़ेगा, ज़रा सोचो, इस स्केल की अपनी लेंथ भी बढ़ेगी। अब ये स्केल ऐसे एक्सपेंड होगा, ठीक है, थोड़ा सा लेंथ बढ़ गई इसकी, क्या ये सही रीडिंग देगा अब? बिल्कुल सही नहीं देगा रीडिंग सही है, क्योंकि अब दो डिविजन्स के बीच में जो गैप पहले था अब वो नहीं है, अब वो ज़्यादा हो चुका है गैप दो इन डिविजन्स के बीच का। स्केल एक्सपेंड हुई है ना, let us suppose the expansion in scale is delta L of scale. बस नीट में क्या पूछते हैं ध्यान से समझो, मैं बताता हूँ। मुझे बताओ एक चीज़, लेंथ जो इंक्रीज हुई है स्केल की वो किसके बराबर होगा, original length alpha of the scale into delta T, ठीक है। तो रीडिंग गलत आएगी ना, अगर आपको ट्रू रीडिंग निकालनी है, असली वाली रीडिंग, असली वाली reading is equal to measured length. आप देख लो इस स्केल से कितनी लेंथ मेजर हो रही है, इस फॉल्टी स्केल से ही देख लो, और माइनस कर लेना एक्सपेंशन ऑफ द स्केल, क्योंकि ये एक्सपेंशन ऑफ द स्केल जो हुई है वही तो ज़्यादा दिखा रहा है ना ये, ठीक, बाकी कोई मसला नहीं है, ठीक है। आप कर लोगे ये, ठीक है। तो बेटा I am concluding the topic expansions, thermal expansions. मैं फिर बता रहा हूँ, ये एक ब्रीफ ओवरव्यू था। अगर आप इस चीज़ को अच्छे से करेंगे, इन सारी चीज़ों को जो मैंने बताया आपको इस लेक्चर में, सारी चीज़ों को ध्यान से, गौर से, अच्छे से रिवाइज़ करेंगे, समझेंगे, इन क्वेश्चंस को करेंगे एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे, बिलीव मी आपका सवाल नहीं छूटेगा, ठीक है। आप थर्मल एक्सपेंशन में से इजीली सवाल कर लेंगे, ठीक है। तो let's meet you in next lecture, till then take care.